हेलो एवरीवन, Noteskarts में आप सभी लोगों का स्वागत है और आज हम डिस्कशन करने वाले हैं Pharmaceutical Chemistry के बारे में, जो कि diploma in pharmacy first year का पार्ट होता है। तो चलिए हम आज इस डिस्कशन करते हैं Pharmaceutical Chemistry का चैप्टर नंबर वन। चैप्टर नंबर वन की अगर इंपॉर्टेंस की बात बारे में बात की जाए तो आज के चैप्टर की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है, क्योंकि नए एजुकेशन रेगुलेशन 2020 के अकॉर्डिंग इसमें लिमिट टेस्ट के बारे में ऐड कर, लिमिट टेस्ट के बारे में पढ़ना है और इसकी importance exam point of view से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एग्जाम में कई बार लिमिट टेस्ट से क्वेश्चन आता है और डायरेक्टली थ्योरिटिकल पार्ट में तो बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं लिमिट टेस्ट से। इसलिए आज के जो चैप्टर की इंपॉर्टेंस है वो बहुत ज़्यादा है। इसलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आज का कंप्लीट वीडियो आप लोग देखने की कोशिश कीजिए, क्योंकि आज के वीडियो में हम कवर करने वाले हैं एरर्स के बारे में, इम्प्योरिटीज़ के बारे में, लिमिट टेस्ट के बारे में और स्कोप ऑफ फार्मास्यूटिकल्स के बारे में। तो चलिए सबसे पहले हम सिलेबस पर डिस्कशन करते हैं। तो आइए हम आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम डिस्कशन करेंगे सिलेबस से। Introduction of Pharmaceutical Chemistry में सबसे पहले हम सिलेबस डिस्कशन करेंगे कि हमें बेसिकली इस चैप्टर नंबर वन में पढ़ना क्या है, क्योंकि कई बार आइडिया ही नहीं लग पाता है कि हमें पढ़ना क्या है। तो ये चीज़ें पहले क्लियरिफाई कर ली जाए कि हमें पढ़ना क्या है। सबसे पहले introduction to the pharmaceutical chemistry, pharmaceutical chemistry के इंट्रोडक्शन के बारे में पढ़ना है। उसके अंतर्गत scope and objective, sources and types of errors, accuracy, precision, significant figure, impurities in pharmaceuticals, source and effect of impurities in pharmacopoeial substances, importance of limit test, यानी कि लिमिट टेस्ट आप लोगों को बताया इसकी इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है। Principle and procedure of the limit test for the chlorides, sulphates, iron, heavy metal and arsenic. तो ये सारी चीज़ें हमें क्या करनी है, इस चैप्टर के दौरान पढ़नी है। इसके पहले हमने कई लेक्चर्स पढ़े हैं, उसमें हमने कवर किया है फार्माकोग्नोसी का, ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी का और उसके अलावा सोशल फार्मेसी का। आपका सपोर्ट हमें बहुत अच्छा लगा है, क्योंकि पिछले लेक्चर सोशल फार्मेसी में कुछ लोगों ने बताया है कि सर कुछ वर्ड के जो मीन्स है वो छूट गए थे, आप कुछ वर्ड्स को नहीं बता पाए थे। तो ये आपका सपोर्ट हमें बहुत अच्छा लगा है और मैंने वीडियो को इस एनालिसिस भी किया है तो उसमें लगा कि कुछ वर्ड छूट चुके हैं और हमने ये देखा कि अब देखिए वीडियो लेक्चर बहुत ज़्यादा बड़े हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा उसका ड्यूरेशन जो है वो बहुत ज़्यादा हो रहा था, इसकी वजह से कुछ लेक्चर मतलब जल्दी जल्दी में कुछ पॉइंट्स छूट गए होंगे। लेकिन आज हम कोशिश करेंगे कि इस वीडियो में कंप्लीट जो भी पॉइंट्स है और जो भी वर्ड है आपको क्लियरिफाई कर दिया जाए। और इसके अलावा अगर आपको कोई वर्ड या कोई पॉइंट में समझ नहीं आ रहा है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल के कमेंट बॉक्स में डायरेक्ट कमेंट कर सकते हैं और हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन होकर डायरेक्ट हमसे पूछ सकते हैं। ठीक है, तो चलिए हम आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे इंट्रोडक्शन के बारे में। Pharmaceutical chemistry is a branch of chemistry which deals with the study of the organic chemistry molecule and compounds in combination with structural and chemical biology and pharmacolo-, pharmacology for producing the pharmaceutical drugs and medicine. तो Pharmaceutical Chemistry एक ब्रांच होती है केमिस्ट्री की, वो ब्रांच होती है जिसके अंतर्गत हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के बारे में, इसके अलावा इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के भी बारे में जानते हैं।
उसके अलावा उसका जो केमिकल बायोलॉजी होता है उसमें कौन कौन से केमिकल्स का पार्टिसिपेंट होता है, उसके अलावा जो उसकी फार्माकोलॉजी कैसे होती है और उसमें कौन कौन सी ड्रग बनाई जाती है और मेडिसिन बनाने में Pharmaceutical Chemistry का क्या रोल है, ये सारी चीज़ें हम जानते हैं। तो फार्मास्यूटिकल्स क्या होता है? Pharmaceutical Chemistry बेसिकली यह एक मेडिकल साइंस ऐसी होती है जिसमें हम ड्रग में यूज होने वाले केमिकल्स के बारे में हम जानते हैं। अब वो केमिकल्स ऑर्गेनिक है या इनऑर्गेनिक है, सारी चीज़ें हम उसमें क्या करते हैं, डिस्कशन करते हैं। तो ये होता है Pharmaceutical Chemistry, यानी कि Pharmaceutical Chemistry, फार्मा का मतलब हो गया ड्रग्स और केमिस्ट्री का मतलब हो गया केमिकल्स के बारे में, यानी कि ड्रग में यूज होने वाले केमिकल्स के बारे में नॉलेज रखना ही क्या कहलाता है, Pharmaceutical Chemistry. ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट पढ़ेंगे हम, Pharmaceutical chemistry comprises drug development and in the study of the drug. वही बताया आप लोगों को कि फार्मास्यूटिकल जो केमिस्ट्री है वो ड्रग डेवलपमेंट में पार्टिसिपेट करती है और ड्रग की स्टडी में क्या करती है, हेल्प करती है। यानी ड्रग की स्टडी का मतलब केमिकल्स की स्टडी में हेल्प करती है। This including drug discovery, metabolism, absorption and delivery. यानी कि जो Pharmaceutical Chemistry है, हमने मान लीजिए फूड लिया तो फूड का क्या होगा, मेटाबॉलिज्म होगा, एब्जॉर्प्शन होगा और उसकी डिलीवरी होगी। ये सारी चीज़ें हम Pharmaceutical Chemistry के अंतर्गत भी देखते हैं। अगर मान लीजिए कोई ड्रग प्रिपेयर किया जा रहा है, यानी कि उसमें कोई केमिकल यूज किया जाएगा, अब उसके केमिकल के बारे में हम स्टडी करेंगे कि वो हमारी बॉडी में कब मेटाबोलाइज होगा, कब उसका एब्जॉर्प्शन होगा और कहाँ से कहाँ तक वो डिलीवर होगा। ये सारी जानकारी हम किसमें लेते हैं, Pharmaceutical Chemistry में लेते हैं। ठीक है, ये सारी चीज़ें हो गई। They contains drug chemistry, quality assurance, metabolism, pharmacology, analytical techniques and cure of remedies disease. ठीक है, तो Pharmaceutical Chemistry क्या करती है, क्वालिटी इंश्योरेंस में भी हेल्प करती है। किसी ड्रग की क्वालिटी कैसी है उसमें भी देखा जाता है। Pharmaceutical Chemistry के अंतर्गत केमिकल्स को देखा जाता है कि वो केमिकल सही है या नहीं सही है। ये सारी चीज़ें क्वालिटी इंश्योरेंस के अंदर आती है। मेटाबॉलिज्म आप लोगों को मैंने बताया, pharmacology, analytical technique and cure the remedies disease. और डिजीज के अकॉर्डिंग कौन सा केमिकल, रेमेडीज का मतलब होता है निदान करना, किसी चीज़ का मतलब कि उसको निरोग करना। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें किसमें होती है, रेमेडीज का मतलब होता है। ठीक है, तो किसी भी डिजीज से आपको छुटकारा दिलाना या निदान करने का काम Pharmaceutical Chemistry के अंतर्गत किया जाता है कि कौन सा केमिकल आपकी बॉडी पे कैसा इफेक्ट करेगा। ये सारी चीज़ें हम डिस्कशन करते हैं Pharmaceutical Chemistry के अंतर्गत। बहुत सारे बच्चों का डाउट है कि सर केमिस्ट्री को कैसे पढ़ा जाए, तो सीधा सिंपल समझिएगा कि जो भी हमारा ये सब्जेक्ट है ना, चाहे फार्मास्यूटिक्स हो, फार्माकोलॉजी हो या Pharmaceutical Chemistry या इसके अलावा और कोई सब्जेक्ट हो, सभी सब्जेक्ट हमारी एक बंद मुट्ठी की तरह होते हैं, यानी हमारी जो हाथों की उंगलियां होती हैं उसकी तरह होते हैं। यानी कि सभी उंगलियों की इंपॉर्टेंस अलग-अलग है और जब उंगलियां एक साथ जुड़ जाती हैं तब जाके मुट्ठी का निर्माण होता है। इसी प्रकार जो सब्जेक्ट है हमारे वो एक तरह से उंगलियों का काम करते हैं और जब तक उंगलियों को आप एक साथ नहीं पढ़ेंगे, एक साथ समावेश करके नहीं पढ़ेंगे, तब तक आप कुछ भी नहीं पढ़ सकते। तो लोग बोल रहे हैं Pharmaceutical Chemistry को कैसे पढ़ा जाए, तो आप लोगों को बेसिकली मैं बता दूं कि Pharmaceutical Chemistry के लिए बहुत ज़्यादा रिवीजन की ज़रूरत होती है। रिवीजन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है।
Notes तो लगभग सेम होता है, यानी देखिए केमिकल्स तो लगभग सेम होगा, केमिकल्स तो डिफरेंस होने नहीं है, लेकिन हाँ उसमें रेगुलर एक्सरसाइज करना, रेगुलर आप लोगों को रिवाइज करना, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा जरूरी होती है केमिकल पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आप लोग केमिस्ट्री जब भी पढ़िए तो उसको रिवाइज किया कीजिए, रिवाइज करने की कोशिश कीजिए। आगे हम लेक्चर्स में, आगे लेक्चर्स में हम कुछ स्टडी स्ट्रेटजी के बारे में भी आप लोगों को बताएंगे, कैसे आप पढ़ सकते हैं और कैसे आप उसको अपनी पढ़ाई को इम्प्रूव कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें बताएंगे। चलिए अभी तक अभी हम स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, scope of pharmaceutical chemistry. Pharmaceutical chemistry का स्कोप क्या क्या है, ये सारी चीज़ें पढ़ते हैं। तो सबसे पहले इन इंडस्ट्री, इंडस्ट्री में Pharmaceutical Chemistry का कैसे इंपॉर्टेंस है। अगर मान लीजिए इंडस्ट्री में क्या होगा, ड्रग इंडस्ट्री है तो उसमें ड्रग बनाई जाएगी। अब ड्रग के अंतर्गत कौन कौन सा केमिकल यूज होना है या कौन कौन सा केमिकल हमें मिलाना है, ये सारी चीज़ें कौन, Pharmaceutical Chemistry, यानी कि ये डिपार्टमेंट किसका है, Pharmaceutical Chemistry का। नेक्स्ट प्रोफेशनल जॉब, अगर आप Pharmaceutical Chemistry के मान लीजिए पारंगत है, अगर आप Pharmaceutical Chemistry से एम फॉर्म किए हैं या बी फॉर्म भी किए हैं तो आपको प्रोफेशनली जॉब कर सकते हैं, ठीक है। किसी को टीचिंग, टीचिंग लाइन में आप जा सकते हैं और टीचिंग कर सकते हैं, ठीक है। ये होता है प्रोफेशनल जॉब। नेक्स्ट है ड्रग एनालिसिस। ड्रग एनालिसिस में पार्टिसिपेट करेंगे, अगर Pharmaceutical Chemistry में आप पारंगत हैं तो ड्रग एनालिसिस में जा सकते हैं। ड्रग एनालिसिस का मतलब क्या हुआ, ड्रग में कौन सा केमिकल प्रेजेंट है और कौन सा केमिकल प्रेजेंट नहीं है, ये सारी चीज़ें आप एनालिसिस कर सकते हैं। न्यूक्लियर फार्मेसी, न्यूक्लियर फार्मेसी में भी केमिकल्स का यूज किया जाता है। न्यूक्लियर फार्मेसी जैसे जो रिएक्टर्स होते हैं उसमें क्या केमिकल्स यूज किया जाता है, उनको कूलिंग करने के लिए केमिकल्स यूज किया जाता है। अब कौन कौन सा केमिकल यूज होगा और कौन कौन सा केमिकल नहीं यूज होगा, ये तो कोई केमिस्ट्री, केमिस्ट्री वाला ही बता सकता है, इसलिए Pharmaceutical Chemistry का यूज भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा होता है। क्वालिटी कंट्रोल, क्वालिटी यानी कि किसी भी ड्रग की क्वालिटी में कौन सा केमिकल कितना अमाउंट में है, ये सारी चीज़ें डिफाइन करने वाले कौन होते हैं, Pharmaceutical Chemistry वाले होते हैं। इसलिए Pharmaceutical Chemistry का भी इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा होता है। नेक्स्ट अगर बात करें क्वालिटी एश्योरेंस, क्वालिटी एश्योरेंस का मतलब होता है क्वालिटी को एश्योर करना, यानी कि जो भी केमिकल मिलाया गया है वो पेशेंट के लिए हार्मफुल होगा या हेल्पफुल होगा, ये सारी चीज़ें डिसाइड करने का काम कौन करता है, तो Pharmaceutical Chemistry वाले ही करते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार Pharmaceutical Chemistry का बहुत ज़्यादा स्कोप है। इसके अलावा और भी स्कोप है, एक्सपेरिमेंटल सेक्टर। इस एक्सपेरिमेंटल सेक्टर का मतलब कोई भी एक्सपेरिमेंट हो रहा है, जैसे मान लीजिए बैचलर फार्मेसी में ही जब कोई भी एक्सपेरिमेंट किया जाता है तो एक्सपेरिमेंट किसके अंडर किया जाता है, या तो कोई केमिस्ट्री में पारंगत हो या केमिस्ट्री में एम फॉर्म किया हो या पीएचडी किए हो, उनको ज़्यादा नॉलेज हो, उसके केमिस्ट्री के बारे में ज़्यादा नॉलेज हो, तो वही कराते हैं। तो इस प्रकार अगर आप पूरे नॉलेज पर्सन है यानी फुल नॉलेज आपके पास है तो आप एक्सपेरिमेंटल सेक्टर में भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है। Next pharmacological study, pharmacological study में भी फार्मास्यूटिकल वाले पार्टिसिपेट करेंगे। कैसे, किसी भी केमिकल्स की स्टडी करेंगे, यानी कि वो केमिकल कहाँ पे बाइंड होगा, कैसे बाइंड होगा, ये भी किसके अंतर्गत होता है, Pharmaceutical Chemistry के अंतर्गत ही होता है। तो ये सारे स्कोप हो गए फॉर डिजीज डायग्नोसिस। डिजीज के डायग्नोसिस में भी हेल्प करता है हमारी Pharmaceutical Chemistry. डिजीज डायग्नोसिस मतलब कैसे, जैसे मान लीजिए ब्लड की टेस्टिंग करनी है तो ब्लड टेस्टिंग में क्या केमिकल्स मिलाने पड़ते हैं, तभी तो ब्लड की, ब्लड की टेस्टिंग होती है। तो इस प्रकार भी बहुत ज़्यादा यूज होता है फार्मा, यानी कि स्कोप है Pharmaceutical Chemistry का। तो आप लोग को, को मैंने इसका मतलब समझा दिया कि क्या क्या होता है। आप चाहें तो अपनी लैंग्वेज में इसको लिख सकते हैं। अगर एग्जाम में आता है तो आप, आपको अगर इतनी हेडिंग पता है तो आप आराम से इसको लिख सकते हैं। एक बार डिस्कशन कर लेते हैं और scope of pharmaceutical chemistry in industry, professional job में, drug analysis, nuclear pharmacy, quality control, quality assurance, next experimental sector, pharmacological study and disease diagnosis में होता है इसका स्कोप। ठीक, नेक्स्ट आगे हम पढ़ेंगे source and type of errors, accuracy, precision, significant figure. ठीक है, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे introduction of error. Error basically होता क्या है, ये सारी चीजें जानना बहुत ज्यादा ही क्या है, जरूरी है। Errors define as the deformity present in any measurement by addition of any internal or external factor. In the pharmaceutical science, error are induced by the defective equipment and method. Error की स्पेलिंग सही कर लीजिएगा। एरर क्या होता है? एरर वह चीज, वह डिफॉर्मिटी होती है, यानी कोई भी हम एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं अगर उसमें कोई डिफॉर्मिटी आ जाती है बाय एडिशन ऑफ इंटरनल और एक्सटर्नल, किसी भी वजह से अगर उसमें डिफॉर्मिटी आ जाती है तो उसे क्या बोलेंगे हम, एरर बोलेंगे। ठीक है, in the pharmaceutical science error are induced by the defective equipment and method. और फार्मास्यूटिकल साइंस, जो हमारी फार्मास्यूटिकल साइंस होती है, यानी कोई भी एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं अगर उसमें हम डिफेक्टिव एपरेटस लेंगे, यानी कि इक्विपमेंट लेंगे, जिसमें भी हम परफॉर्म कर रहे हैं, कोई भी हम वर्क परफॉर्म कर रहे हैं, अगर उसका इक्विपमेंट गलत हुआ तो क्या होगा, एरर आ जाएगी। अगर मेथड गलत हुआ तो भी एरर आ जाएगी। In the analytical chemistry error are affect the material product reliability, reproducibility and accuracy और precision. तो कोई भी एरर है, अगर किसी भी मटेरियल में एरर आ जाता है तो उस मटेरियल की जो रिलायबिलिटी है, रिलायबिलिटी यानी कि उसकी समझ रिलायबिलिटी, उसके काम करने की क्षमता वो कम हो जाएगी। रिप्रोड्यूसिबिलिटी यानी कि रिप्रोड्यूसिबिलिटी का मतलब होता है कि एक, एक चीज़ से दूसरी चीज़ का बनना, मेनली रिप्रोड्यूसिबिलिटी का मतलब एक चीज़ से दूसरी चीज़ का बनना, सेम उसी की तरह बनना रिप्रोड्यूसिबिलिटी होती है, वो भी जो क्षमता है वो भी कम हो जाएगी। एंड एक्यूरेसी और precision, एक्यूरेसी मतलब शुद्धता और precision, यानी कि precision भी शुद्धता ही होती है बस, लेकिन रेंजिंग क्वांटिटी होती है। तो ये सारी चीज़ें क्या हो जाएंगी, डिफेक्ट में आ जाएंगी, ठीक है। During an analysis the result are expected to be highly accurate and precise, यानी कि जब हम कोई भी एनालिसिस करते हैं, ड्रग की एनालिसिस करते हैं, तो हमें क्या करना पड़ता है, highly accurate and precise manner में करना चाहिए। हाईली एक्यूरेट का मतलब पूरी शुद्धता के साथ, और जो प्रिसाइज मैनर ये भी शुद्धता का ही होता है ना, तो इसलिए हमें पूरी तरह से शुद्धता से काम करना चाहिए। However it is not happening in all the cases because the due to the presence of error, और ये हमेशा पॉसिबल नहीं है। आप हमेशा कोई भी वर्क पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट शुद्धता से कर लें, इसकी कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि उसमें कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ अमाउंट में एरर प्रेजेंट हो ही जाता है, ठीक है। This error may be predictable और अनप्रेडिक्टेबल। कभी कभी क्या होती है एरर जो है अनप्रेडिक्टेबल, यानी कि आप उसको अच्छी तरह से पहचान सकते हैं, अनप्रेडिक्टेबल यानी कि आप उसके बारे में नहीं जान सकते हैं। कभी कभी ऐसा होता है कि जो एरर हुआ है आप उसके बारे में जान पाएंगे, और कभी कभी ऐसा होगा कि उसके बारे में आप नहीं जान पाएंगे, ठीक है। Depending on the calculative nature error are the categorize into two part. Calculative यानी कैलकुलेशन बेस्ड जो एरर होता है वो टू पार्ट में डिवाइड किया गया है, उसको आगे वीडियो में समझेंगे। सबसे पहले हम एरर्स को एक एग्जाम्पल के द्वारा समझ लेते हैं। जैसे मान लीजिए मिल्क, आपको अगर मिल्क पीना है तो आप डायरेक्ट मिल्क पियेंगे। अगर गलती से उसमें, अगर आप दही नहीं खाते हैं तो अगर उसमें गलती से नींबू की दो चार बूंद पड़ गई, नींबू यानी एसिडिक होता है, अगर दूध में नींबू पड़ गया तो क्या होगा, दूध क्या हो जाएगा, फट जाएगा, यानी कि दूध फट जाएगा, यानी कि दूध से दही भी बन जाएगा। नींबू से दही भी बनाते हैं लोग, तो उससे दही बन जाएगा, जबकि आपको दही पसंद नहीं है। तो समझिएगा आपके लिए जो नींबू है वो क्या हो गया, एरर की तरह काम करेगा। एक तरह से एरर आ गई ना दूध में, यानी कि जो मिल्क था मिल्क में नींबू पड़ गया, यानी कि एरर आ गई। अब एरर आने की वजह से वो किस में मॉडिफाई हो गया, दही में मॉडिफाई हो गया, ठीक है। तो ये हो गई एरर। अब सपोज दैट मान लीजिए आपको दही खाना पसंद है, कभी-कभी ऐसा भी होता है, समझिएगा, आपको दही खाना पसंद है तो दूध में आप जानबूझ के नींबू को डालेंगे, हालांकि नींबू क्या है, एरर है, लेकिन वो क्या नुकसान हुआ नहीं, नुकसान नहीं किया, कभी-कभी वो हेल्पफुल इफेक्ट भी देता है। तो सभी एरर्स जो हैं वो हा-, हमेशा हार्मफुल हो आपके लिए कोई ज़रूरी नहीं है, कभी-कभी वो हेल्पफुल भी होते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आप देखिएगा, आप लोगों को समझ में आ गया होगा इस एग्जाम्पल के थ्रू। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, वीडियो आज का आगे स्टार्ट करते हैं। कैसे एब्सोल्यूट एरर, सबसे पहले टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया था। सबसे पहला होता है एब्सोल्यूट एरर क्या होता है, difference between the experimental means value and true actual value is known as absolute error. Absolute error may be positive और नेगेटिव, ठीक है।
यानी कि कोई भी आप एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं तो एक्सपेरिमेंट से जो वैल्यू आई है उसमें से अगर हम जो इनिशियल वैल्यू था, जो एक्सपेरिमेंटल वैल्यू था, उसको अगर माइनस कर दें तो हमारा एब्सोल्यूट एरर निकल के आ जाएगा। ये कैलकुलेटिव पार्ट होता है। तो एब्सोल्यूट एरर का एक फार्मूला है, absolute error is equal to measures mean value minus true value. ठीक है, मेजर मीन्स वैल्यू का मतलब कि कोई भी आप एक्सपर-, एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं तो उसमें जो भी वैल्यू आप डिफाइन करेंगे उसे क्या बोलेंगे, मेजर मीन वैल्यू बोलेंगे। और ट्रू वैल्यू का मतलब कोई भी एक्सपेरिमेंट है उसकी जो वैल्यू है वो पहले से ऑलरेडी एक्सपेरिमेंटली निकाली गई हो, उसे क्या बोलेंगे हम, ट्रू वैल्यू बोलेंगे। तो एब्सोल्यूट एरर का मतलब हो गया measures mean value minus true value. ये बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है फार्मूला, क्योंकि कई बार क्वेश्चन से पूछ लिए जाते हैं। एब्सोल्यूट एरर यानी कि दो क्वांटिटीज आपको दे दी जाएगी, एक मेजर्स मीन वैल्यू और एक ट्रू वैल्यू, आपको निकालना होगा एब्सोल्यूट एरर। ठीक है, अब ये जो एब्सोल्यूट एरर होता है मे बी पॉजिटिव भी हो सकता है और मे बी नेगेटिव होगा। पॉजिटिव कब होगा, जब मेजर्स मीन वैल्यू ज़्यादा होगी और ट्रू वैल्यू कम होगी, तो ये क्या होगा, पॉजिटिव होगा। लेकिन जब मेजर्स मीन वैल्यू कम होगा और ट्रू वैल्यू ज़्यादा होगी तब क्या होगा, नेगेटिव होगा। ठीक है, इसे बोलते हैं क्या, एब्सोल्यूट एरर। आप लोगों को समझ में आ गया होगा एब्सोल्यूट एरर क्या होता है। नेक्स्ट, रिलेटिव एरर्स क्या होती है। Relative errors is defined by dividing the absolute errors by the true value. It is generally expressed as a percentage, that is by the multiplying the relative error by 100 or by expressing it per part per thousand by multiplying the relative error by 1000. Relative error basically क्या होता है, measured mean value minus true value, और इस पूरे को हम क्या बोलते हैं, एब्सोल्यूट एरर। ठीक है, तो relative error is equal to हो जाएगा absolute error upon true value, या इसको बोल सकते हैं measured mean value minus true value upon true value. इसे क्या बोलेंगे हम, रिलेटिव एरर बोलेंगे। तो रिलेटिव एरर का बेसिकली फार्मूला होता है absolute error upon true value, और एब्सोल्यूट एरर का हम फार्मूला जानते हैं measure mean value minus true value. तो ये सारी चीजें अगर आपको याद है तो आप रिलेटिव एरर्स की भी क्वांटिटीज को निकाल सकते हैं। अगर क्वेश्चंस में आपको रिलेटिव एरर पूछा जाएगा तो आप इजीली बता सकते हैं। ठीक है, इसको जो रिप्रेजेंट करने का तरीका होता है वो परसेंटेज में किया जाता है। अब परसेंटेज में किया जाता है तो उसको 100 से अगर इन मल्टीप्लाई कर दें तो ये परसेंटेज में निकल के आ जाएगा। इसके अलावा अगर पार्ट पर थाउजेंड्स की अगर बात करें तो उसमें अगर 1000 से इंटू कर देंगे तो पार्ट पर थाउजेंड में उसका आंसर आ जाएगा। ये हो गया रिलेटिव एरर। ठीक है, आगे हम समझते हैं क्वेश्चंस के थ्रू। ये क्वेश्चन है हमारे पास, इसके थ्रू समझते हैं कि एब्सोल्यूट एरर और रिलेटिव एरर होती क्या है बेसिकली। तो in the tea leaves actual content of the caffeine is 3.50। If and if any analyst are analyze the tea leaves and determine the caffeine content is 3.75%, then determine the absolute and relative error in percentage as per thousand. ठीक है, समझिएगा क्वेश्चन कहना क्या चाहता है। क्वेश्चन में ये कहा जा रहा है कि जो एक्चुअल जो हमारा टी होता है उसमें कैफीन का कंटेंट होता है 3.50, जबकि किसी एनालिस्ट ने इसको एनालिसिस किया और उसने पाया कि 3.75% है उसका, ठीक है। तो इस हिसाब से क्या हो गया एक, तो चलिए इसके आंसर को हम समझते हैं। इसके आंसर में अगर हम देखा जाए तो एक्चुअल कैफीन का जो कंटेंट है वो कितना है, 3.50 है, लेकिन जो मेजर्ड कैफीन काउंट है वो कितना है, 3.75 है। इस प्रकार देन हम एब्सोल्यूट एरर निकालेंगे तो क्या होगा, absolute error is equal to measured mean value यानी 3.75 और माइनस 3.50, यानी कि हमारा आंसर आएगा 0.25। ये क्या होगी, हमारी एब्सोल्यूट एरर होगी। अगर रिलेटिव एरर है पूछ रहा है उसको अगर परसेंटेज में पूछा है तो यानी कि ये क्या हो जाएगा, एब्सोल्यूट एरर यानी कि 0.25 अपॉन एक्चुअल कितना है 3.50 और इंटू 100 कर देंगे तो कितना आ जाएगा, 7.14 आ जाएगा, ये परसेंटेज में आ जाएगा। और वही रिलेटिव एरर पार्ट पर थाउजेंड में अगर बात करें तो 0.25 अपॉन 3.50 यानी ये एक्चुअल हो गया और ये एब्सोल्यूट एरर हो गया। जब इसको डिवाइड करेंगे इंटू थाउजेंड कर देंगे तो 71.42 आएगा। ये होगा हमारा relative error in part per thousand, ठीक। नेक्स्ट अगर बात करें on the basis of nature, nature and source error categorize into two principle पे डिटर्मिनेट और सिस्टमेटिक एरर भी बोलते हैं और इनडिटर्मिनेट और रैंडम एरर भी बोलते हैं। दो टाइप्स का मेनली एरर होता है, वो होता है डिटर्मिनेट एरर और इनडिटर्मिनेट एरर होता है, ठीक है। चलिए इसके बारे में डिस्कशन करते हैं और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछ लिए जाते हैं डिटर्मिनेट एरर या सिस्टमेटिक एरर, इनडिटर्मिनेट एरर या रैंडम एरर के बारे में डिफरेंसेस पूछ लिए जाते हैं। तो चलिए इसके बारे में हम कंप्लीट डिस्कशन करते हैं। तो सबसे पहला पढ़ेंगे डिटर्मिनेट और सिस्टमेटिक एरर बोलेंगे। डिटर्मिनेट क्यों बोला गया है? क्योंकि इस एरर को डिटरमाइन किया जा सकता है, यानी कि इसका रीजन बताया जा सकता है और ये सिस्टमेटिक होता है, ये एक सिस्टम से होता है, इसको हम इजीली जान सकते हैं, तो इसलिए इसको क्या बोलते हैं हम, सिस्टमेटिक एरर्स भी बोलते हैं। तो इसमें सबसे पहला पॉइंट पढ़ेंगे, systematic error are arises due to the wrong procedure, wrong measurement, यानी कि pipettes, burette, volumetric flask and faulty instrument, calibrated balance and machinery, sorry machinery system. तो सिस्टमेटिक एरर जो होती है वो किस प्रकार आती है, वो रॉन्ग मेजरमेंट के कारण आती है। अगर आप पिपेटिंग कर रहे हैं या पिपेट्स के थ्रू केमिकल्स को कर रहे हैं तो उसमें अगर कोई भी रॉन्ग हुआ तो आपका क्या होगा, एरर आ जाएगी उसमें। ब्यूरेट्स है, वॉल्यूमेट्रिक फ्लक्स है, अगर उसमें कहीं एरर है तो आपका जो अमाउंट होगा वो जितना आपको लेना चाहिए उतना अमाउंट नहीं ले पाएंगे, यानी कि उसमें भी एरर आ जाएगी। तो इसे क्या बोलेंगे हम, डिटर्मिनेट या सिस्टमेटिक एरर बोलेंगे। इसके अलावा फॉल्ट इंस्ट्रूमेंट, यानी कि इंस्ट्रूमेंट में अगर कोई गलती है, जैसे कैलिब्रेटेड बैलेंस, यानी कैलिब्रेटेड बैलेंस का मतलब क्या होगा कि जो हमारी वेइंग मशीन होती है, यानी कि उसकी कितनी शुद्धता होती है, जो मशीन होती है उसकी शुद्धता अगर कोई भी डिस्टर्बेंस होगा तो भी हमारा क्या एरर आ सकता है। इसके अलावा मशीनरी सिस्टम, कोई भी मशीन है यानी कि जो भी हम ड्रग्स बनाते हैं उसमें मशीन का यूज़ किया जाता है, अगर उसमें कोई दिक्कत आ रही है तो भी एरर आ जाएगा। नेक्स्ट बात करें systematic, systemic error is under the control of the analyst because it is easily detectable and can be eliminated to a large extent. यानी कि जो भी ये सिस्टमेटिक एरर होता है ये कंट्रोल होता है, एनालिस्ट के कंट्रोल में आता है। जो भी आप एनालिसिस कर रहे हैं तो आप ही कंट्रोल में है कि एरर होना है या ना होना है। इसे इजीली, इजीली क्या किया जाता है, डिटेक्ट किया जा सकता है और इसके अलावा इसको एलिमिनेट किया जा सकता है। इसे क्या बोलते हैं हम, डिटर्मिनेट या सिस्टमेटिक एरर बोलते हैं। नेक्स्ट अगर बात करें instrumental error, due to the use of defective equipment or low quality instruments, error are arised in the analytical procedure, it is easily checkable by the analyst. यानी कि इंस्ट्रूमेंटल एरर, इंस्ट्रूमेंटल एरर का मतलब आप इंस्ट्रूमेंट का यूज कर रहे हैं, अगर किसी भी इंस्ट्रूमेंट में डिफेक्ट आ गया, ठीक है, अगर मान लीजिए आप सपोज दैट यूज कर रहे हैं, अभी हम लोगों के साथ ही घटना है कि जब हम एक्सपेरिमेंट कर रहे थे तो उसमें एक बीकर था और एक क्या था, वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क था। तो बीकर और वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क में जो वॉल्यूम था उसका डिफरेंस था, उसमें क्या था, यानी कि वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क का जो वॉल्यूम था वो अलग आ रहा था और जो जो हमारा बीकर था उसका, उसकी जो रीडिंग है वो गलत आ रही थी। तो इस प्रकार कई बार फॉल्ट हो जाते हैं, तो इसलिए इंस्ट्रूमेंटल एरर होता है। कई बार आपका इंस्ट्रूमेंटल या एपरेटस एरर होता है, उसमें एरर आ जाती है। नेक्स्ट बात करते हैं proportional error. The absolute value of kind of the error changes with the size of the sample in the such a fashion that our relative error remains constant. It is easily incorporated by the material by directly interferes in the analytical process. Proportional error का मतलब क्या हुआ कि जब आपका जो मटेरियल साइज है, मटेरियल साइज में कोई डिफेक्ट आएगा, यानी कि कोई भी डिफरेंस आएगा, तो उसमें भी एरर होने का चांस क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। ठीक है, यानी कि साइज पे भी डिपेंड करेगा एरर, यानी कि मटेरियल की साइज पे भी डिपेंड करेगा कि आपने किस टाइप की साइज ली है उस पे एरर। तो एरर क्या, रिलेटिव एरर तो सेम ही होगा, क्योंकि उसमें एब्सोल्यूट एरर सबका क्या आना है, सेम ही आना है, और उसके बाद ट्रू वैल्यू भी सेम ही है। तो रिलेटिव एरर क्या होता है, हमेशा इसमें सेम ही आएगा। इसके अलावा एरर किस पे डिपेंड करेगा, साइज पे डिपेंड करेगा। अगर सैंपल का जो आप साइज लिए हैं, अगर डिफरेंट डिफरेंट सैंपल का साइज है तो डिफरेंट डिफरेंट एरर आ सकती है। इसे क्या बोलते हैं, प्रोपोर्शनल एरर बोलते हैं। नेक्स्ट अगर बात करें personal error, errors are induced due to the carelessness or ignorance and lack of the skill. This error is also called operative error. It is occurring occurs by who are handling the method of analysis. जो ये पर्सनल एरर है ये आपके थ्रू ही आता है, यानी पर्सनलाइज आपके थ्रू आता है। अगर आप मान लीजिए इफेक्ट, आप में क्या है, कोई इफेक्ट है, अगर आप प्रॉपर ग्लव्स का यूज नहीं कर रहे हैं।
तो ये आपके आपके पास अगर कोई एरर है तो वो सीधे मटेरियल में पहुंचेगी और वो मटेरियल क्या हो जाएगा, खराब हो जाएगा। इस प्रकार ये आपकी पर्सनल एरर, यानी इसे क्या बोलेंगे, पर्सनली एरर बोलेंगे, यानी कि अगर आपके पास नॉलेज नहीं है तो भी आप एरर आ सकता है। इसके अलावा आपके पास स्किल नहीं है, यानी आपके पास प्रैक्टिस नहीं है कोई भी एक्सपेरिमेंट करने की, तो भी एरर आ सकता है। अगर पिपेटिंग होता है, स्टार्टिंग में पिपेट सभी लोग नहीं कर पाते हैं, पिपेटिंग करना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल काम होता है, लेकिन धीरे धीरे प्रैक्टिस करते करते आप पिपेटिंग ईजिली कर लेंगे। तो ये सारी चीज़ें आपको एक्सपेरिमेंटल दौरान आपको पूरी चीज़ें सिखा दी जाएंगी, ठीक है। तो इस प्रकार ये हो गया पर्सनल एरर। नेक्स्ट आता है केमिकल और reagent error. Chemical errors are based on the chemical reactivity between the using chemical and reagent. Chemical या रिएजेंट एरर का मतलब हुआ कि जब हम कोई भी केमिकल रिएक्शन करा रहे हैं, यानी उसमें कोई भी रिएजेंट होगा, अब दोनों के बीच में केमिकल और रिएजेंट के बीच में क्या क्या रिएक्शन हो गई, अगर कोई गलत रिएक्शन हो गई या कोई रॉन्ग रिएक्शन हो गई तो क्या हो जाएगी, एक एरर का रूप ले लेगी। इस प्रकार केमिकल्स में भी एरर्स आ जाते हैं, ठीक। Next, error in methodology. It is the most serious error in analysis as the error arises due to the faulty method. ये बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है, क्योंकि अगर आप मेथड को फॉलो नहीं कर रहे हैं, कोई भी मेथड आपको दे दिया गया है, इस मेथड के साथ आपको काम करना है, अगर आप उस मेथड को फॉलो नहीं करेंगे तो क्या हो सकता है, एरर आ सकती है, ठीक है। ये हो गई एरर ऑफ मेथोडोलॉजी। जैसे इनकम्प्लीट रिएक्शन, कोई भी रिएक्शन इनकम्प्लीट हो रही है, कोपरेस को प्रेसिपिटेशन ऑफ इम्प्योरिटीज, यानी कि प्रेसिपिटेशन हो जा रहा है किसी भी इम्प्योरिटीज का, इस प्रकार एरर आ सकती है। इम्प्योरिटीज एंड कंटामिनेशन में also alter the chemical reactivity and induce the error. तो जो भी एरर होती है वो क्या करती है, हमारे प्रोडक्ट को क्या करती है, कंटामिनेट कर देती है, यानी खराब कर देती है, और chemical reactivity and induced error, और एरर को प्रोड्यूस करती है। जब हमारा केमिकल ही खराब हो जाएगा यानी कि उसमें एरर आ चुका है, और एरर आ चुका है यानी कि हमारा प्रोडक्ट खराब हो चुका है। तो ये हो गया सोर्स, यानी कि ये हमने देख लिया सोर्स के बारे में, डिटर्मिनेट और सिस्टमेटिक एरर, और ये सारे किसके क्या थे, सोर्स थे। नेक्स्ट हम बात करेंगे इनडिटर्मिनेट और रैंडम एरर क्या होती है। In this error we are not define the specific well known reason and can not be eliminated, so it also called as accidental error. यह एक ऐसी एरर होती है जिसको हम, जिसका रीजन हम इजीली पता नहीं कर पाते हैं, जिसका इजीली हम रीजन पता नहीं कर पाते हैं, और ये इसे क्या बोलते हैं, एक्सीडेंटल एरर होती है, यानी कि इसका रीजन हमें पता नहीं होता, ये अचानक कहीं से एरर हो जाती है। इसे क्या बोलते हैं, इनडिटर्मिनेट या रैंडम एरर्स भी बोलते हैं। It is induced by the several successive measurements performed by the same analyst under the same condition and identical experiment. और ये एरर कब इंड्यूस होती है, जब आप एक ही प्रकार का मेजरमेंट कर रहे हैं और एक ही पर्सन द्वारा किया जा रहा है और एक ही प्लेस पे किया जा रहा है और एक ही कंडीशन में किया जा रहा है। याद रखिएगा, एक ही प्लेस पे एक ही मेजरमेंट द्वारा और एक ही एनालिस्ट द्वारा जब एक कोई भी एक्सपेरिमेंट किया जाता है तो उसमें जाहिर सी बात है बार बार आप किसी चीज़ को कर रहे हैं तो उसमें एरर आ जाती है। एरर कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ किसी में, जैसे मान लीजिए तीन एक्सपेरिमेंट करें तो उसमें कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत एरर आ जाती है। तो ये आ जाती है जिसका आपको आइडिया भी नहीं लग पाता है कहाँ से एरर हो गई है। Next such next point, such accidental error will follow a random distribution pattern and mathematical law of probability can be applied to get net conclusion regarding the result. यानी क्या होता है, ये एक्सीडेंटल एरर होती है जिसे रैंडम डिस्ट्रीब्यूशन पैटर्न, यानी कि ये रैंडमली क्या होता है, इसका डिस्ट्रीब्यूशन पैटर्न आता है इसी प्रकार, इसीलिए तो हम इसको नहीं जान पाते हैं क्योंकि इसे रेंडमली हो जाता है। ये एरर जो होती है वो रेंडमली आ जाती है, इसका कोई ना तो रीजन पता होता है ना तो कोई सोर्स पता होता है, ठीक है। और ये क्या होता है, मैथमेटिकली प्रोबेबिलिटी के हिसाब से इसको समझते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम। Indeterminate error are defined by this graph, यानी कि इनडिटर्मिनेट एरर को डिफाइन करना है तो हम इस ग्राफ की सहायता से इसको समझ सकते हैं। कैसे समझ सकते हैं? The magnitude of error abscissa यानी कि भुज and the frequency of the division यानी कि ऑर्डिनेट कोटि has the space of the normal frequency distribution curve are the probability curve. ये क्या है, प्रोबेबिलिटी कर्व है। इसमें देखिए ऊपर यानी कि जो ये वाई एक्सिस है और ये एक्स एक्सिस है, तो जो एक्स एक्सिस पे वो क्या है, मैग्नीट्यूड ऑफ डेविएशन है या मैग्नीट्यूड ऑफ एरर बोल सकते हैं। और जो वाई एक्सिस है इस पे क्या है, फ्रीक्वेंसी ऑफ डेविएशन है, डेविएशन की फ्रीक्वेंसी बोल सकते हैं। अब इस ग्राफ को समझते हैं, बहुत अच्छी प्रकार से इस ग्राफ को समझिएगा क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट ग्राफ है। कई बार बात पूछ लिया जाता है डायरेक्ट इस ग्राफ का मेजरमेंट क्या होता है, ऑप्शनल क्वेश्चन में पूछ लिया जाता है, ग्राफ को देखे तो आप लोगों को बताना पड़ सकता है। समझिए very large error are unlikely to occur, यानी कि बहुत ज़्यादा जो एरर है वो बहुत कम दिखती है, बहुत इसमें क्या है ग्राफ में बहुत कम दिख पाती है। आगे हम नेक्स्ट पॉइंट सब पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा। Smaller errors occurs with greater frequency than the large error, ठीक है, यानी कि स्मॉलर एरर अकर यानी कि जब ग्रेटर फ्रिक्वेंसी है, यानी कि जो फ्रीक्वेंसी है ग्रेटर है उस टाइम हमारा एरर क्या है, बहुत ज़्यादा कम है। कैसे कम है इसको हम समझाते हैं आपको, समझिएगा ध्यान से। यानी कि ये फ्रीक्वेंसी हाई है तो यहाँ पे एरर कितनी है, यहाँ पे एरर जीरो, यानी कि यहाँ पे एरर है, एरर हमारा कहाँ है, यहाँ पे। लेकिन अगर यही फ्रीक्वेंसी कम होती चली गए तो हमारा एरर कहाँ पे, यहाँ पे आ जाएगा, यानी कि यहाँ पे एरर होगा हमारा, यहीं पे एरर होगा, ठीक है। तो इसे यही बता रहा है smaller errors occur, smaller errors occurs with greater frequency than the large error, ठीक है। लार्ज फ्रीक्वेंसी पे एरर कम होगा और कम फ्रीक्वेंसी पे एरर ज़्यादा होगा, यानी कि error is inversely proportional to frequency, ठीक है, आप बोल सकते हैं। Next, the error are the positive and negative sides occur with equal probability, यानी कि जो एरर है वो नेगेटिव भी हो सकती है, पॉजिटिव भी हो सकती है, ये आप इस ग्राफ से समझ सकते हैं। इधर क्या है, नेगेटिव है और इधर जाएंगे तो पॉजिटिव है। तो ये हो गया indeterminate error defined by this graph, इस ग्राफ से हमने समझ लिया। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, एक्यूरेसी क्या होती है, एक्यूरेसी टर्म क्या होती है, बेसिकली इस चीज को हमें समझना बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट होता है।
तो एक्यूरेसी क्या है? Nearest or accurate value which are the matches to the true value of any experiment is defined the term accuracy. Accuracy का मतलब कोई भी आप एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, अगर वो ट्रू वैल्यू के बराबर आती है तो उसे हम क्या बोलेंगे, आपकी एक्यूरेसी बहुत अच्छी है। ठीक है, आपकी एक्यूरेसी बहुत अच्छी है, यानी कि आपने जल्दी ही उस नियरेस्ट पॉइंट तक पहुँच, यानी कि उस नियरेस्ट पॉइंट तक पहुँच चुके हैं। इस प्रकार हम बोल सकते हैं आपकी एक्यूरेसी बहुत अच्छी है। The comparison is normally done with regard to the error and the accuracy is inversely proportional to the error. यानी कि जो एक्यूरेसी और एरर में जो रिलेशन होता है वो कैसा होता है, वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का मतलब क्या होता है, जैसे इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का मतलब होगा कि जब एरर बढ़ेगी तो यानी आपकी एक्यूरेसी कम होती जाएगी, यानी कि जो आपका एक्यूरेट रिजल्ट है वो क्या कम आता जाएगा। इसीलिए बोला जा रहा है कि error is inversely proportional to accuracy, यानी कि जब आपकी एक्यूरेसी ज़्यादा होगी तब आपकी एरर कम होगी, और जब आपकी एरर ज़्यादा होगी तब आपकी एक्यूरेसी कम होगी, यानी कि दोनों में क्या है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का रिलेशनशिप होता है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम precision. Precision बेसिकली ये भी एरर, ये भी एक्यूरेसी ही होती है, लेकिन इसको क्या रेंजिंग, रेंज इसकी डिफाइन होती है, कितने रेंज तक वर्क करना है ये इसकी रेंज डिफाइन होती है। तो precision are defined as the agreement amongst a cluster of experiment result, however it does not imply anything with respect to their relations to the true value. Precision designated reproducibility of the measurement when accuracy, but ironically a high degree of the precision may be not be necessary suggest accuracy. यही बता, इस पॉइंट का, पूरे पॉइंट का कहने का मतलब यही है कि जो एक्यूरेसी और precision होता है दोनों में, दोनों लगभग एक ही होता है, बस थोड़ा सा डिफरेंस ये होता है कि precision में रिप्रोड्यूसिबिलिटी होती है, यानी कि रिप्रोड्यूसिबिलिटी कराई जाती है, यानी कि बार बार उस एक्सपेरिमेंट को कराया जाता है और उसकी रेंज डिसाइड की जाती है। यानी कि precision हमेशा शुद्धता को ही दिखा-, दिखाता है, एक्यूरेसी भी हमेशा शुद्धता को दिखाती है, लेकिन बस यही होता है कि इनमें क्या होता है, रेंजिंग होता है। Precision में क्या होता है, रेंज बनाया जाता है। आइए हम इसको एग्जाम्पल से समझते हैं, एग्जाम्पल से आप लोगों को ये इजीली समझ में आ जाएगा। Analyst perform the experiment on milk with the respect to water and concluded, यानी कि कोई एनालिस्ट है वो एक्सपेरिमेंट कर रहा है मिल्क पे और उसने निकाला है वाटर का, यानी कि मिल्क में वाटर का परसेंटेज निकाला, कितना है, 88.3 है, 85.4 है, 86.8 है, 88.5, 87.9 है। ठीक है, एक्चुअल वाटर का परसेंटेज जो मिल्क में होता है वो कितना होता है, 87 होता है, ये तो एक्चुअल जान चुके हैं। लेकिन अगर precision रेंज बोला जाए तो कितना होगा, 85.4 टू 88.5, ये उसका क्या हो जाएगा, precision हो जाएगा। और जो एक्चुअल होता है इसे अगर इसी के आसपास रहता है तो उसे क्या बोलते हैं हम, जैसे कि 86.8 निकल के आया है, 86.8 निकल, इसे क्या बोलेंगे हम, एक्यूरेसी बोलेंगे। ठीक है, क्योंकि यही नियर है 87 के, तो इसे क्या बोलेंगे हम, एक्यूरेसी बोलेंगे। अब I hope आप सभी लोगों को समझ में आ गया होगा, एक्यूरेसी और precision आप लोगों को इजीली समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट पढ़ते हैं सिग्निफिकेंट फिगर्स क्या होते हैं।
In the analysis significant figure play a very important role in the accuracy and precision. ये भी बेसिकली एक्यूरेसी और precision को ही दर्शाता है। नेक्स्ट अगर बात करें, the number of significant figure can be defined as the number of digit necessary to express the result of the measurement consistent with the measurement precision. अगर आपको कोई भी रिजल्ट लिखना है, जैसे मान लीजिए कोई क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, अगर उसका आंसर आ रहा है, अगर वो डिजिट में है, तो डिजिट तो बहुत सारी हैं, जैसे आप देखते हैं डेसिमल के बाद बहुत सारी डिजिट आ जाती हैं कभी-कभी तो डिवाइड करने पे, तो सभी को लिखेंगे तो क्या पॉसिबल नहीं है ना लिखना, इसलिए हम उसको क्या मान लेते हैं, कुछ हम सिग्निफिकेंट फिगर रख लेते हैं और यहीं तक हम उसका, उसको वैल्यू को लिखते हैं। तो ये होता है क्या सिग्निफिकेंट फिगर। जैसे एग्जाम्पल से समझते हैं इसको, 25.05 एंड 1350, इसमें अगर देखा जाए तो zero so significant number and it contains the four digit four significant number. इसमें जो जीरो लगा हुआ है इसका क्या है, इंपॉर्टेंस है, यहाँ पे, यहाँ पे इसका इंपॉर्टेंस है और इसमें टोटल सिग्निफिकेंट फिगर कितना है, 4। जबकि इस एग्जांपल में इसका zero point zero zero three four zero only denotes the decimal point, इसमें जीरो का कोई सिग्निफिकेंट नहीं है, बस ये क्या कर रहा है, इसको दर्शा रहा है, बस इसको दर्शा रहा है कि डेसिमल पॉइंट को लोकेट कर रहा है कि यहाँ डेसिमल यहाँ पे है और इसके बाद ये सारे डिजिट्स प्रेजेंट है, बस इसका यही मतलब होता है। एग्जाम्पल, एक और एग्जाम्पल है उसको समझते हैं। If any burette measure, if any measured the exact seven M L या seventy three, seven point three M L, because burette are graduated in small graduation per M L are divided into zero point one M L ten equal parts, but some are measured in the form of the significant figure like 7.34, it contains the three significant figure of which two are certain and one are uncertainty. तो अगर इसमें हम बात करें, कोई भी ब्यूरेट आप ब्यूरेट लेंगे तो ब्यूरेट में अगर आप मेजर करेंगे तो उस पर क्या होता है, रीडिंग होती है, जैसे one M L, two M L, three M L, four M L, five M L, six M L, seven, ये से होती है। अब उस वन एम एल को डिवाइड किया जाता है zero point one M L, zero point two M L, zero point three M L, zero point four, zero point five, ten, यानी कि वन एम एल को डिवाइड किया टेन पार्ट में, तो आप तो सेवन एम एल तक इजीली उसको कर सकते हैं, मेजर कर सकते हैं। अब उसमें सेवन पॉइंट थ्री दे देगा तो भी आप इजीली मेजर कर लेंगे। लेकिन कुछ ऐसे मेजरमेंट होते हैं जिसको हम सिग्निफिकेंट फिगर मान के कर लेते हैं, जैसे सेवन पॉइंट थ्री फोर मेजर करना है तो हम क्या करेंगे, सेवन पॉइंट थ्री मेजर करेंगे और उसे थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ा देंगे क्वांटिटी, तो सेवन पॉइंट थ्री फोर हम मान लेंगे। तो ये होता है सिग्निफिकेंट फिगर, यानी कि ऐसे सिग्निफिकेंट फिगर निकाला जाता है, आप लोगों को इजीली समझ में आ गया होगा। इसमें क्या है, इसमें थ्री सिग्निफिकेंट फिगर है, सेवन पॉइंट थ्री फोर में थ्री सिग्निफिकेंट फिगर है, जिसमें एक को हम क्या बोलेंगे, जो वन यानी सेवन है उसको क्या बोलेंगे, सर्टेनिटी बोल देंगे, और दो यानी कि टू थ्री फोर को क्या बोल देंगे हम, अनसर्टेनिटी बोल देंगे। ठीक है, ये सारी चीज़ हो गई। नेक्स्ट अगर बात करें how to minimise the error, अब एरर को हम कैसे मिनिमाइज कर सकते हैं इसके बारे में समझते हैं। Calibration of instruments and apparatus, calibration of instrument यानी कि जो भी इंस्ट्रूमेंट हमारा कैलिब्रेशन उसकी शुद्धता को बढ़ा देंगे अगर इंस्ट्रूमेंट की, तो हम अपने एरर को रोक सकते हैं। एपरेटस को अगर हम अगर अच्छी क्वालिटी के एपरेटस का यूज करें, अच्छी रीडिंग वाले एपरेटस का यूज करें, तो भी हमारी एरर कम हो सकती है।
कैलिबर ऑफ इंस्ट्रूमेंट, आप लोगों ने देखा होगा, वेइंग मशीन देखी होगी एक्सपेरिमेंटल हॉल में। तो जो वेइंग मशीन होती है उस पर क्या किया जाता है, पहले सबसे पहले जो इसमें भी हमें मेजर करना है। जैसे मान लीजिए कोई भी हमें कोई बीकर भी लिया, बीकर में हमें पहले क्या करते हैं हम वेइंग मशीन पे बीकर को रख देते हैं, उसके बाद हम टेयर करते हैं। टेयर करने का मतलब क्या करते हैं, हम उसको जीरो करते हैं, यानी कि वही उसका कैलिब्रेशन पॉइंट होता है, तो उससे उसकी शुद्धता हंड्रेड परसेंट आती है। अगर हम बीकर का मेजरमेंट करें और उसके बाद कोई मटेरियल डाल दें तो दोनों का हमें एक्चुअल काउंट करने में दिक्कत होगी, इसीलिए हम क्या करते हैं उसमें टेयर कर देते हैं, जिससे कि बीकर रखने के बाद वो जीरो हो जाता है और उसके बाद जैसे ही हम मटेरियल रखते हैं तो वो उसकी रीडिंग को बता देता है। उसे क्या बोलते हैं, कैलिब्रेशन इंस्ट्रूमेंट, यानी शुद्धता होती है वो। Next, personal care skill required, यानी कि किसी भी एरर को यानी कि रिलीज करने के लिए, हटाने के लिए आपको पर्सनल स्किल्ड की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। अगर आप पर्सनली स्किल्ड हैं, आपके पास पर्सनली आप हाइजीनिक हैं, तो आप एरर को रिमूव कर सकते हैं। Choosing the suitable and unsuitable material, और आपको एरर हटानी है तो आप लोगों को ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा कि कौन सा मटेरियल हमारे लिए यूजफुल होगा और कौन सा मटेरियल जो होगा हमारे लिए हार्मफुल होगा। ये चीज़ें जानना बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है। एग्जॉस्टेड द इम्प्योरिटीज़ कंटामिनेशन, यानी कि इम्प्योरिटी को, इम्प्योरिटीज़ को हटाने के लिए आप एग्जॉस्ट का यूज कर सकते हैं, यानी कि एग्जॉस्ट यानी कि इम्प्योरिटीज़ को हटाने के लिए आप किसी चीज़ का भी यूज करें, यानी एग्जॉस्ट करने के लिए किसी चीज़ से भी आप एग्जॉस्ट कर सकते हैं, बस इम्प्योरिटीज़ हमारे प्रोडक्ट में नहीं होनी चाहिए, इससे भी आप एरर से बच सकते हैं। अगर इम्प्योरिटीज़ आएगी तो एरर ऑलरेडी आना है, ठीक है। इम्प्योरिटीज़ और एरर समझ लीजिए दोनों एक ही टर्म, टर्म तो नहीं बोल सकते, लेकिन दोनों का रिलेशन एक ही तरह है, क्योंकि अगर इम्प्योरिटीज़ आई तो एरर जरूर लेकर आएगी वो। अब वो एरर हार्मफुल होगा या यूजफुल होगा ये तो एक्सपेरिमेंट के बाद पता चलेगा। Next, such study chemical evolution and analysis, यानी कि केमिकल इवोल्यूशन कीजिए और एनालिसिस कीजिए, जो भी केमिकल आपको मिला है उसके बारे में स्टडी कीजिए, उसका केमिकल एवोल्यूशन कीजिए, उसके बाद आप एरर को मिनिमाइज कर सकते हैं। Next, proper methodology. Proper methodology यानी कि आप उसके प्रॉपर मेथड को फॉलो कीजिए। जो भी हमें आपको जो भी मिला है, मेथड मिला है, उसको अगर प्रॉपर आप फॉलो करते हैं तो भी आप एरर को रोक सकते हैं, ठीक है। अब जैसे मेथड आप अपनी स्टडी में ही मेथड को लगा सकते हैं। अगर आप अपना एक मेथड बना लें पढ़ने का, अगर टाइमिंग बना लें आप कि हमें इतने घंटे से इतने घंटे तक, जैसे मान लीजिए आप फ़र्स्ट ईयर में हैं तो आप फाइव सब्जेक्ट हैं, अगर फाइव सब्जेक्ट को एक एक आवर्स में अगर डिवाइड कर लें पढ़ने के लिए, स्ट्रेटजी बना लें एक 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 आवर की, तो आप इजीली पढ़ सकते हैं, ठीक है। ये होता है मेथोडोलॉजी। लेकिन अगर उस मेथोडोलॉजी में अगर कोई भी डिफरेंस आया तो यानी कि आपका पूरा जो पढ़ाई पे फोकस रहेगा वो क्या हो जाएगा, दूर हो जाएगा। तो इसे क्या बोलते हैं, प्रॉपर मेथोडोलॉजी बोलते हैं, इसे प्रॉपर मेथोडोलॉजी बोलते हैं। जैसे आप मेथड बनाएंगे वैसे आपका एक्सपेरिमेंट होगा, यानी कि जैसे आप स्टडी करेंगे, जैसे आप उसको सिलेबस बनाएंगे, उसी अकॉर्डिंग आप पढ़ेंगे और उस हिसाब से आपके नंबर आएंगे।
जो सब्जेक्ट आपको नहीं अच्छी तरह से आता है उसके क्या करिए, उसका टाइमिंग बढ़ा दीजिए, मेथोडोलॉजी में मॉडिफिकेशन कर दीजिए। हाँ, एरर तो उसमें आ गई ना, अब ये तो कह सकते हैं एरर उसमें आपने की, अब ये एरर जो है आपके लिए क्या हुई, यूजफुल हुई। अगर उसमें अगर टाइम कम कर देते हैं तो ये एरर क्या हो जाती है आपके लिए, हार्मफुल हो जाती है। तो आप डायरेक्ट एरर को अपनी जो रियल लाइफ है उसे जोड़कर आप इसको समझ सकते हैं, ठीक है। एक तरह से स्टडी की तरह आपका हो गया एरर का पॉइंट, आप लोगों को समझ में आ गया होगा। इसलिए आप पढ़ाई पे ध्यान दीजिए और रेगुलर इंटरवल पे टाइम पे पढ़ते रहिए, टाइम से जो भी पढ़ना है उसको पढ़ते रहिए, कम पढ़िए लेकिन टाइमली पढ़िए, ठीक। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, इम्प्योरिटीज क्या होती हैं, what is impurities. Impurities basically होता क्या है, impurities is defined as the presence of the undesired या unexpected material during any procedure and may alters the final product. यानी कि इम्प्योरिटीज एक अनडिजायर्ड सबस्टेंस होता है या अनएक्सपेक्टेड सबस्टेंस होता है जो कि हमारे प्रोडक्ट में आके मिल जाता है और हमारे प्रोडक्ट को खराब कर देता है। Next, the substances that are used in the pharmaceutical should be pure enough to be used safely but it is difficult to obtain a absolute pure substances. कोई भी सबस्टेंस है कभी भी आप उसको प्योर का हंड्रेड परसेंट प्योर नहीं पा सकते हैं, कुछ ना कुछ उसमें इम्प्योरिटीज मिली रहेगी और वो इम्प्योरिटीज क्या करेगी, एब्सोल्यूट यानी कि इम्प्योरिटीज कहीं ना कहीं उसमें मिली रहेगी, ठीक है, और वही आपके लिए डिफिकल्टी प्रोड्यूस कर सकती है। Next, generally the impurities in the accidental factor and some time it is depend on the several method of the manufacture and type of the crystallization और प्योरिफिकेशन प्रोसेस। यानी कि जब इस आप लोग एग्जांपल समझिए, कोई भी आप एक्सक्यूट निकाल रहे हैं, कोई भी प्लांट से आप एक्सक्यूट निकाल रहे हैं, अब उसमें जो भी एक्सट्रैक्शन निकाल रहे हैं आप, अगर उसमें कोई भी इम्प्योरिटीज प्रेजेंट हुई तो आप उसको क्या करेंगे, प्योरीफाई करेंगे। अगर आपका प्योरिफिकेशन मेथड सही रहा, सही रहा, अगर क्रिस्टलाइजेशन मेथड सही रहा तो उसमें कोई भी इम्प्योरिटीज नहीं रहेगी। अगर उसमें मेथड गलत हो गया तो इम्प्योरिटीज ऑलरेडी प्रेजेंट रहेगी, ठीक है, और वो आपका फाइनल प्रोडक्ट में हार्म कर सकता है आपको, ठीक है। ये सारी चीजें हो गई इम्प्योरिटीज के बारे में डिस्कशन, ठीक है। नेक्स्ट बात करें सोर्स ऑफ इम्प्योरिटीज। इम्प्योरिटीज में may enters the formed and drug substances during the any following three stages. During the manufacturing, अगर आप मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं उस टाइम भी इम्प्योरिटीज आ सकती हैं, जैसे raw material employed. Example, rock salt contains the small amounts of the calcium sulphate and magnesium chloride. The sodium chloride prepared from the from this source will contain traces of the calcium and magnesium compound. यानी कोई भी रॉ मटेरियल आप यूज कर रहे हैं, इससे पहले आपको देखना पड़ेगा उसमें कोई इम्प्योरिटीज तो नहीं मिली है या कोई इम्प्योरिटीज तो उसके अंदर नहीं है। आइए एग्जांपल समझते हैं। जब आप रॉक सॉल्ट लेते हैं, रॉक सॉल्ट जब आप लेते हैं तो उसमें कौन कौन सा होता है इम्प्योरिटीज? कैल्शियम सल्फेट और मैग्नीशियम क्लोराइड की क्या होती है, इम्प्योरिटीज प्रेजेंट होती है। अब ये प्रेजेंट होती है इसलिए जो सोडियम क्लोराइड हम बनाते हैं उसमें ऑलरेडी ये इम्प्योरिटीज प्रेजेंट रहती हैं। ये हो गया रॉक सॉल्ट का एग्जाम्पल। नेक्स्ट आता है reagent used in the manufacturing process. किसी भी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में आपने कौन सा रिएजेंट यूज किया है इस पे भी बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है आपका प्रोसेस। The Quality and purity of reagent used in the manufacturing the drug substances are very important. ये बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है कि उसकी क्वालिटी क्या है और उसमें जो केमिकल यूज हुआ है वो कैसा है। एग्जाम्पल समझिए, sulphuric acid is used as the many chemical process, this acid often has lead to the present in it. यानी कि सल्फ्यूरिक एसिड होता है बहुत सारे केमिकल इंडस्ट्रीज में यूज होता है, लेकिन उसमें कुछ अमाउंट में कहीं कहीं लेड प्रेजेंट होता है, ठीक है। अब anion like the chlorine and sub sulphate are common impurities in the many substrates because the use of hydrochloric acid and sulphuric acid respectively in the processing, ठीक है। ये एक एग्जांपल हो गया। अगला एग्जांपल एनायन लाइक क्लोरीन और सल्फेट, जो हमारा क्लोरीन होता है और सल्फेट होता है, ये क्या होता है, एनायंस होते हैं। इसमें क्या होता है, नेगेटिव चार्ज प्रेजेंट होता है, उसे क्या बोलते हैं, एनायन बोलते हैं। और जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है उसे क्या बोलते हैं हम, कैटायन बोलते हैं। तो एनायन जो होता है उसमें क्या होता है, वो एक इम्प्यूरिटीज की तरह काम करते हैं। जैसे कि मान लीजिए हाइड्रोक्लोरिक एसिड और सल्फ्यूरिक एसिड दोनों का यूज होता है प्रोसेसिंग में। जब भी आप कोई भी केमिकल्स की प्रोसेसिंग कराते हैं तो उसमें एचसीएल का और सल्फ्यूरिक एसिड दोनों का यूज होता है, ठीक है। अब दोनों का यूज होगा तो उसमें इम्प्यूरिटीज प्रेजेंट होती है। एक में एचसीएल अगर निकालते हैं तो क्लोरीन वाली इम्प्यूरिटीज होगी और सल्फ्यूरिक एसिड निकालते हैं तो सल्फेट वाली इम्प्यूरिटीज उसमें प्रेजेंट होगी। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, solvent use in the manufacturing process. कोई भी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में आप कौन सा सॉल्वेंट यूज कर रहे हैं इस पर भी डिपेंड करेगा आपकी impurities. Naturally solvent play a important role in the next two main reagent as most of the chemical reaction involve in these process are the solvent based. If proper quality and purity of the solvent is not assured then it, it add to the impurities. अगर कोई भी आप सॉल्वेंट ले रहे हैं, अगर उसकी क्वालिटी और प्योरिटी 100% नहीं हुई तो वो क्या इम्प्योरिटीज कॉज कर सकता है आपके सबस्टेंसेज में। और वाटर, एक वाटर क्या होता है, वाटर जो यूनिवर्सल सॉल्वेंट होता है, वाटर को क्या बोलते हैं, यूनिवर्सल सॉल्वेंट बोलते हैं। रिएक्शन इक्विपमेंट्स क्या होता है, अगर reaction equipment, the reaction vessels employed in the manufacturing process में be metallic or mild steel with glasses lining, example acid like HCl if by chance, ठीक है। तो जो इक्विपमेंट आप यूज कर रहे हैं उसमें भी उसकी भी प्योरिटी रखनी बहुत जरूरी है, नहीं तो वो भी एक इम्प्योरिटी की तरह काम कर सकता है। Acid like HCl if by chance contain a small amount of fluoride, जो एसिड होता है हमारा HCl कभी कभी क्या कर सकता है, फ्लोराइड कंटेन कर लेता है। It can etch the glasses, और जो क्या करता है वो फ्लोराइड अगर है तो वो ग्लास के साथ रिएक्शन कर देता है और उसको खराब कर देता है। बीइंग द मेटेलिक कंटेमिनेशन, ठीक है, lead antimony bismuth it is can crop up and impurities for the vessel. और लेड एंटीमनी बिस्मथ जी जो ये इम्प्योरिटीज होती है वो क्या करती है, ग्लास के यानी ग्लास वेसल्स होते हैं उन्हें इम्प्योरिटी की तरह काम करती है और उनसे रिएक्शन करके उसको खराब कर देती है, ठीक है। ये हो गई रिएक्शन इक्विपमेंट। नेक्स्ट आता है intermediate product in the manufacturing processes. Some intermediate which are produced during the manufacture may be carried out through the final product and as an impurity in the manufacturing process. Potassium iodide, the intermediate iodate in the main impurity. Intermediate product में जैसे मान लीजिए कोई भी प्रोडक्ट हम बना रहे हो तो उसके अंदर क्या बनता है, एक बनता है हमारा।
यानी कि बीच में बनता है, क्या बनेगा, इंटरमीडिएट बनेगा। वो अब वो क्या इंटरमीडिएट होता है, कभी-कभी वो हमारे प्रोडक्ट के साथ मिल जाता है। जैसे मान लीजिए एग्जांपल है potassium iodide, the intermediate iodate is main impurities, ठीक है। जैसे पोटेशियम आयोडाइड का आप बना रहे हैं, पोटेशियम आयोडाइड का आप बना रहे हैं, उसका यूज कर रहे हैं, तो उसमें एक इंटरमीडिएट बनता है, कौन सा, आयोडेट, पोटेशियम आयोडेट बनता है। अब जो आयोडेट है वो आपकी जो फाइनल प्रोडक्ट होगा उसके साथ मिक्स हो जाएगा और वो एक तरह से इम्प्योरिटीज का काम करेगा। तो ये हो गया इम्प्योरिटीज के बारे में। Next, manufacturing hazardous. In industrial area the atmospheric is contaminated with the dust particle, silica gel, carbon gases. कभी-कभी जो होता है हमारा इंडस्ट्रियल एरिया होता है उसमें एटमॉस्फेयर कंटामिनेट कर देती है, यानी एटमॉस्फेयर में क्या है, डस्ट पार्टिकल्स हैं, सिलिका ग्लासेस हैं और कार्बन गैसेस हैं, ये सारे क्या करते हैं, इफेक्ट डालते हैं और हमारे जो प्रोडक्ट है उसको खराब कर देते हैं। अब नेक्स्ट हमने पढ़ा है ड्यूरिंग प्यूरिफिकेशन एंड प्रोसेसिंग, यानी purifying reagent, solvent और vessels use, reagent use to remove other impurities. कभी कभी रिएजेंट, एक रिएजेंट का यूज किया जाता है दूसरे रिएजेंट को रिमूव करने के लिए, ठीक है। तो sometimes some chemicals are added to remove और to participate another substance, this may be also give rise to the source of impurity. कभी कभी एक केमिकल दूसरे केमिकल को हटाने के लिए यूज किया जाता है और वो ऐसा होता है कि वही केमिकल इंप्योरिटीज की तरह काम करने लगता है, ठीक है। ये भी बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है। For example B A C L three is added to remove excess of the sulphate in A L C L three, hence A L C L three is likely to contains barium as and impurities. तो बेरियम यानी B A C L two को जब सल्फेट यानी कि सल्फेट को हटाने के लिए यूज किया जाता है, यानी बेरियम को ऐड किया जाता है सल्फेट हटाने के लिए in A L C L three, but A L C L three likely contain the barium. अब, अब क्या होता है, A L C L three के साथ बेरियम भी क्या हो जाता है, इंप्योरिटीज की तरह काम करने लगता है। नेक्स्ट बात करें solvent use in the process of the purification. Solvent use in the purification के लिए often the solvent use in the purification can be source of impurities, यानी कि जो सॉल्वेंट हम यूज कर रहे हैं उसका भी प्योरीफाई होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। अगर प्योरीफाई सबस्टेंस नहीं हुआ तो वो भी इंप्योरिटीज कॉज कर सकता है। और water is the cheapest solvent and most widely used, therefore it is known as the universal solvent, इसलिए हम उसको क्या बोलते हैं, यूनिवर्सल सॉल्वेंट भी बोलते हैं। नेक्स्ट अगर बात करें during storage and packing, error and packing material. जब आप कोई भी पैकिंग कर रहे हैं तो उसमें ध्यान रखना जरूरी होगा कि जो हमारा पैकिंग मटेरियल है वो किसी केमिकल के साथ रिएक्शन तो नहीं करेगा, अगर वो रिएक्शन कर जाएगा तो वो इम्प्योरिटीज की तरह काम करेगा। इसका एग्जांपल समझते हैं, if the aluminium foil for the tablet strip और a capsule for a liquid formulation bottles of the substandard quantity it can add the impurities. यानी कि जो एल्यूमिनियम फॉइल होती है टैबलेट और जो कैप्सूल होता है, जो स्ट्रिप बनती है, उसमें एल्यूमिनियम फॉइल लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, अदरवाइज वो हमारे टैबलेट या कैप्सूल को इम्प्योरिटीज जो है खराब कर सकती है। Most of the pharmaceutical packaging processes.
नेक्स्ट आता है फॉल्टी पैकेजिंग प्रोसेस, यानी कि कोई भी अगर आपकी पैकेजिंग प्रोसेस में अगर कोई फॉल्ट आ जाती है तो भी इम्प्योरिटीज की तरह काम कर सकती है। जैसे प्रेसिंग, सीलिंग और यानी हीट के द्वारा होती है, अगर उसमें कोई इम्प्योरिटीज आ गई तो वो आप, वो आपके प्रोडक्ट को खराब कर सकती है। Microbial contamination, microbial contamination mainly in the form of the fungal and bacterial growth may be due to the result of the improper storage condition as well as faulty packaging. यानी माइक्रोबियल कंटेमिनेशन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्या होता है, कभी-कभी ड्रग्स बनाई जाती है, अगर नेचुरल सबस्टेंस से निकालते हैं, अगर उसको अच्छी प्रकार से हम स्टोर नहीं करेंगे तो उस पर फंगल ग्रोथ हो जाती है, बैक्टीरियल ग्रोथ हो जाती है, जिससे हमारा प्रोडक्ट क्या होता है, खराब हो जाता है। तो ये सारी चीज़ हो गई इंप्योरिटीज, इंप्योरिटीज के सोर्स। इफेक्ट ऑफ इंप्योरिटीज, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इफेक्ट ऑफ इंप्योरिटीज पढ़ेंगे। Impurities are sometimes harmless but are persons more, more than certain limits, then it will lower the active strength of the substance. The therapeutic effect of the drug also altered by the impurities. Impurities क्या होती है, समटाइम्स ये क्या होती है, हार्मलेस होती है, इसमें कोई ज़्यादा हार्म्स नहीं होता है, बट लेकिन एक सर्टन लिमिट तक, उसकी भी एक लिमिट होती है कि उस लिमिट तक ये हार्म नहीं करेगा, लेकिन अगर लिमिट क्रॉस हो जाती है तो वो हार्म कर सकती है। और हार्म करने का मतलब है कि वो जो हमारा ड्रग है उसके थ्योरेटि-, थेराप्यूटिक इफेक्ट को वो चेंज कर सकती है। नेक्स्ट अगर बात करें, impurities may bring about an incompatibility in the original substances and cause the deterioration in the substances. Impurities क्या, कभी-कभी हमारा जो प्रोडक्ट होता है उसके साथ इनकम्पेटिबल होता है। अब इनकम्पेटिबल होता है तो वो हमारे प्रोडक्ट को डिटेरियोरेट कर सकता है, यानी हमारे प्रोडक्ट को क्या कर सकता है, खराब कर सकता है। आई हमें जहाँ तक उम्मीद होगी आप लोग बोर नहीं होंगे, क्योंकि बोर मत होइएगा, क्योंकि ये सिलेबस जो है बहुत ज़्यादा बड़ा है और आप लोगों को ये इसकी इंपॉर्टेंस अब पहले ही बता चुका हूँ कि इसकी इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा ही है, इसलिए आप लोग इसको एक्चुअली देखिएगा, बहुत अच्छे से देखिएगा, इसको समझने की कोशिश कीजिएगा, समझने वाला भी टॉपिक है ये, ठीक है। तो बोर होने की कोशिश मत कीजिएगा, आप लोग एनर्जी के साथ रहिएगा और इसको समझिएगा। Some impurities takes direct participation in the chemical reactions and the change the chemical behavior of the original substances. कभी-कभी impurities जो होती है वो केमिकल रिएक्शन को चेंज करके उसके ओरिजिनल सबस्टेंस को चेंज कर देती है दूसरे सबस्टेंस में। जैसे मिल्क है, अब मिल्क में हमने नींबू डाल दिया, अब नींबू हम जैसे डालेंगे तो वो क्या करेगा, मिल्क का जो केमिकल नेचर हो जाएगा वो चेंज हो जाएगा, फिजिकल नेचर भी चेंज हो जाएगा। यानी फिजिकली वो क्या था, मिल्क क्या था, लिक्विड था, लेकिन अब फिजिकली दही में चेंज हो जाएगा, वो कैसा हो जाएगा, सॉलिडिफाई हो जाएगा। इस प्रकार हमारा क्या होता है, इंप्योरिटीज इफेक्ट करती है हमारे प्रोडक्ट पे। Next, impurities even when the present in the traces may show a cumulative toxic effect after the certain period. यानी कि कोई भी इंप्योरिटी है अगर ट्रेसेस अमाउंट में है, कम अमाउंट में प्रेजेंट होती है, लेकिन कभी-कभी एक सर्टन पीरियड के बाद वो क्यूमुलेटिव टॉक्सिक इफेक्ट देती है, यानी कि बहुत ज़्यादा ही टॉक्सिक इफेक्ट देती है, इसलिए इंप्योरिटीज ना रखें। जैसे आप अपने ही, अपने पा-, अपने बात पे ही रख लें, जो भी आपका ये मीडिया, मल्टीमीडिया यानी कि व्हाट्सअप ग्रुप, फेसबुक, ये सारी चीज़ें हैं वो क्या एक तरह से इम्प्योरिटीज़ की तरह कभी-कभी काम कर सकती हैं। अगर आप इसका लिमिटेड यूज करते हैं तब तो कोई बात नहीं है, लेकिन अगर अनलिमिटेड यूज करने लग गए तो ये एक तरह से आपकी इम्प्योरिटीज़ की तरह बात काम करेगा, एक तरह से ये इम्प्योरिटीज़ की तरह काम करेगा, और ये इम्प्योरिटीज़ की तरह काम करेगा तो यानी कि ये आपको डिटीरियोरेट करेगा, यानी आपको ये खराब कर देगा। इसलिए फेसबुक व्हाट्सअप का जो यूज है ये थोड़ा रिस्ट्रिक्ट कीजिए अपने, मतलब जिसकी जितनी लिमिट हो उतने लिमिट तक यूज कीजिए, ठीक है। आगे नेक्स्ट आपकी स्टडी, अपने स्टडी पे फोकस कीजिए। आगे बढ़ते हैं इफेक्ट ऑफ इम्प्योरिटीज में। Some impurities promote the microbial growth and the responsible for the deterioration of the substances. कुछ जो हमारी, कुछ जो इम्प्योरिटीज होती है वो माइक्रोबियल ग्रोथ को प्रमोट करती है, यानी माइक्रोबियल ग्रोथ को कराती है। अब माइक्रोबियल ग्रोथ होगी तो क्या होगा, हमारा प्रोडक्ट ऑलरेडी खराब हो जाएगा। जैसे इसका एग्जांपल ब्रेड देख लीजिए। अब ब्रेड पे क्या होता है, अगर दो तीन दिन ब्रेड रख दिया जाए तो उस पर क्या फंगस लग जाते हैं। अगर उसको आप प्रॉपर हैंडल केयर में रखें तो वो खराब नहीं होगा, अगर फ्रिज में रखें तो वो खराब नहीं होगा, लेकिन आपने इसको लापरवाही कर दी, इससे वो क्या हो गया, खराब हो गया। Next, some impurities may be able to catalyze the degradation thereby the shortening the shelf life of the drug substances. कुछ इम्प्योरिटीज तो ऐसी होती हैं जो ड्रग की लाइफ को ही कम कर देती हैं, यानी कि उसकी एक्सपायरी डेट को कम कर देती हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है some impurities by virtue of the unstable nature like the hygroscopic nature, oxidizable nature etc can bring about change in the physical properties like the change in appearance, taste, odor, stability etc of the drug substances causing technical difficulty in use as well as formulation. Next अगर बात करें कुछ इम्प्योरिटीज तो ऐसी होती हैं जो कि हमारे फिजिकल प्रॉपर्टीज यानी कि जो भी हमारा सबस्टेंस है उसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज को चेंज कर देती है, जैसे कि उसके अपीयरेंस को, कलर को, ऑर्डर को, टेस्ट को, स्टेबिलिटी को, सारी चीज़ों को चेंज कर देती है, उसे क्या बोलते हैं, फिजिकल इम्प्योरिटीज भी बोलते हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम, लिमिट टेस्ट क्या होता है। लिमिट टेस्ट बेसिकली क्या होता है, लिमिट टेस्ट बताएं आपको तो लिमिट टेस्ट वही होता है कि कितने लिमिट तक हम किसी केमिकल्स का यूज कर सकते हैं, यानी कि कोई भी केमिकल है उसमें कोई इम्प्योरिटीज मिली है, अब वो कितनी इम्प्योरिटीज तक उस केमिकल का हम यूज कर सकते हैं ये कैसे डिसाइड करेंगे, तो इसको डिसाइड करने के लिए यूज करते हैं हम लिमिट टेस्ट का। लिमिट टेस्ट के थ्रू हम इस चीज़ को डिसाइड कर सकते हैं कि उसमें हमें कितना यूज करना है। तो सबसे पहले बात करें, limit test is defined as the quantitative or semi quantitative test which are performed to identify and control small amount of impurities which are like to be the present with the substance to be analyzed. ठीक है, जब कोई हम सबस्टेंस को एनालाइज करते हैं तो जो क्वांटिटेटिव या सेमी क्वांटिटेटिव टेस्ट हम परफॉर्म करते हैं उसे क्या बोलते हैं हम, लिमिट टेस्ट बोलते हैं। इस दौरान हम यही देखते हैं कि कितनी इम्प्योरिटीज तक हम सबस्टेंस को यूज कर सकते हैं। उसकी भी मान लीजिए कोई सबस्टेंस लिया उसमें इम्प्योरिटीज प्रेजेंट है, यानी आप लोगों को भी पता है किसी भी सबस्टेंस, कोई भी सबस्टेंस हो हंड्रेड परसेंट प्योर तो मिलना बहुत मुश्किल है, तो उसमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई इम्प्योरिटीज प्रेजेंट है। अब वो इम्प्योरिटीज कितने, उसका भी एक क्या होता है, रेंज होता है, इतने रेंज तक अगर इम्प्योरिटीज भी प्रेजेंट है तो कोई बात नहीं है, वर्क हो सकता है, लेकिन अगर लिमिट क्रॉस हो जाएगी तो उसका, उसका यूज नहीं किया जा सकता है। इसी बात को लिमिट टेस्ट दर्शाता है।
For the to substance clarification and purify purity limit test perform a key role in the pharmaceutical analysis. Generally limit test are the carried out by to identify the inorganic impurities present in the substances. तो वही बात बता रहा है कि किसी भी सबस्टेंस के क्लियरिफिकेशन और प्योरिटी को दर्शाने के लिए ही हम लिमिट टेस्ट को करते हैं, ठीक है। इसमें जनरली कौन सी इंप्योरिटीज होती है, तो इनऑर्गेनिक इंप्योरिटीज होती है। इनऑर्गेनिक का मतलब आयंस हो गया, आयंस, ये सारी चीजें कौन सी होती हैं, इन, इन इनऑर्गेनिक इंप्योरिटीज होती है। Next, limit test are the not based on the numerical value. और लिमिट टेस्ट जो होता है ये न्यूमेरिकल वैल्यू इसके लिए कुछ नहीं होती है, इसके लिए न्यूमेरिकल वैल्यू नहीं होता है, ये आपका क्या होता है, स्किल डेवलप, यानी कि स्किल के ऊपर होता है। और उसमें कौन कौन से आते हैं, इन दिस टेस्ट और in this test we are perform the comparison between turbidity, यानी कि टर्बिडिटी को दर्शाते हैं। टर्बिडिटी का मतलब क्या होता है, जो हमारा सबस्टेंस है उसमें क्लाउडनेस नेचर आना है, यानी कि उसमें थोड़ा धुंधलापन आना, उसे क्या बोलते हैं, टर्बिडिटी बोलते हैं। ओपलेसेंसेस का मतलब हो गया कि कलर का चेंजेज होना, कौन से कलर से कौन सा कलर में चेंज होता है उसे क्या बोलते हैं, ओपलेसेंसेस। कलर इंटेंसिटी, यानी कि कलर की इंटेंसिटी ज़्यादा होना कम होना भी किसके अंदर दर्शाते हैं, तो लिमिट टेस्ट के अंतर्गत आता है। Between the standard solution and test sample, इसमें देखिए दो सैंपल लेंगे हम, एक टेस्ट सैंपल लेंगे और एक स्टैंडर्ड सैंपल लेंगे। स्टैंडर्ड सैंपल जो भी होगा वो एक्सपेरिमेंटली, यानी कि एक्सपेरिमेंटली दिया गया होगा हमारे लिए, और जो हमारा टेस्ट सैंपल होगा उस पर हम एक्सपेरिमेंट करेंगे। अब दोनों को कंपेरिजन करेंगे, उसमें क्या कंपेरिजन करेंगे, तो टर्बिडिटी कंपेरिजन करेंगे, ऑपलेसेंस करेंगे, कलर इंटेंसिटी को हम उसमें क्या करेंगे, कंपेरिजन करेंगे। नेक्स्ट बात करते हैं, limit test of chloride chloride and sulphate is based upon the measurement of the opalescences or turbidity produce is known amount of the substances by adding two reagent. यानी कि क्लोराइड और सल्फेट की जो हम स्टडी करेंगे, यानी लिमिट टेस्ट में क्लोराइड और सल्फाइड की जो स्टडी करेंगे उसमें हम ये देखेंगे कि कितनी टर्बिडिटी है, यानी कि उसमें ओपलेसेंसेस देखते हैं, कलर कैसे चेंज होता है। टर्बिडिटी पे क्या होती है, बेसिकली टर्बिडिटी के कारण क्या होता है, कलर चेंज हो जाता है, यानी हल्का हल्का धुंधलापन हो जाता है। तो वो ओपलेसेंसेस या टर्बिडिटी के बारे में ही स्टडी करते हैं, किसमें, क्लोराइड और सल्फेट आयंस के बीच में। नेक्स्ट अगर बात करें, for comparison of the turbidity for different substances to be used in the varied are not by the standard turbidity, ठीक है। तो कंपैरिजन करते हैं टर्बिडिटी का। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं, importance of limit test. Limit test का इंपॉर्टेंस क्या है हमारी लाइफ में या हमारे ड्रग में यानी फार्मास्यूटिकल एनालिसिस में लिमिट टेस्ट का इंपॉर्टेंस क्या है, ये चीजें हम समझ लेते हैं। Limit test denotes the incompatibility of the solution in the presence of the another substance. Limit test ये बता देता है कि किसी सबस्टेंस में किसी दूसरे सबस्टेंस के सब के प्रेजेंट होने के कारण उसमें कौन कौन सी इनकम्पेटिबिलिटी आ सकती है, ये सारी चीजें कौन बताता है, limit test. Next, limit test are defined the amount of the impurities which are present in the solution.
और किसी सोल्यूशन में कितने अमाउंट तक इम्प्योरिटीज प्रेजेंट है या कितने परसेंटेज तक प्रेजेंट है, ये चीज़ें कौन बताएगा, तो ये लिमिट टेस्ट बताएगा। Limit test make differences between the avoidable and non avoidable of impurities. Limit test ये भी बता सकता है कि कौन सी इम्प्योरिटीज हमें अवॉइडेबल है और कौन कौन सी इम्प्योरिटी नॉन अवॉइडेबल है, यानी कौन कौन सी हेल्पफुल है और कौन कौन सी हार्मलेस है, ये सारी चीज़ें कौन बता सकता है, तो लिमिट टेस्ट बता सकता है। Overall limit test are help in the purity and clarity of the solution. इसी प्रकार से लिमिट टेस्ट क्या करता है, क्लियरिटी एंड यानी प्योरिटी और क्लियरिटी बताता है सोल्यूशन का। इसी प्रकार आपका एग्जाम भी होता है। समझ, आपने कभी अपने रियल लाइफ से जोड़ने की कोशिश की है? जोड़ने की कोशिश कीजिए। लिमिट टेस्ट यानी कि एग्जाम होता है, एग्जाम कराया जाता है, आपकी स्टडी कराई जाती है, उसके बाद एग्जाम कराया जाता है। एग्जाम कराने का मतलब ये होता है कि आपकी कितनी लिमिट है, आपका वो लिमिट टेस्ट हो जाता है कि आप कितने लिमिट तक आप पढ़ाई किए हुए हैं, आप कितना मार्क्स ला रहे हैं, तो उस हिसाब से पता चल जाता है कि आप कितने पढ़े लिखे हैं। ठीक है, इस प्रकार लिमिट टेस्ट परफॉर्म किया जाता है। अब आप में कितनी इम्प्योरिटीज आई है ये भी बता सकता है। अगर आपका मार्क्स आता है उस पर देख के उस बेसिस पे बताया जा सकता है कि कितनी इम्प्योरिटीज आप में है और कितना आप प्योर हैं। ठीक है, तो ये हो गया importance of limit test. Next आगे हम बात करेंगे pharmacopoeia standard for the preparation of the test solution during the limit test. किसी भी लिमिट टेस्ट को परफॉर्म करने के लिए Pharmaceutical Chemistry यानी फार्माकोपियल के अकॉर्डिंग कुछ मतलब कि कुछ रूल्स हैं, उसको समझ लेते हैं। और specified amount of the substance is dissolved in distilled water and volume make up to 50 ml in Nessler cylinder. Nessler cylinder होता है, जब आप जाएंगे एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करने तो वहां पे नेस्लर सिलेंडर के बारे में मिल जाएगा। इसके अलावा हम एक एक्स्ट्रा लेक्चर भी लेंगे आप लोगों को इक्विपमेंट के बारे में, आप लोगों को पूरा इक्विपमेंट जो भी केमिकल यानी कि केमिस्ट्री में जो भी इक्विपमेंट यूज किया जाता है उसके बारे में आपको कंप्लीट स्टडी की जाएगी, उसमें आपको कंप्लीट बताया जाएगा। तो आप जनरली जाके देख लेंगे नेस्लर सिलेंडर क्या होता है। Next, for alkaline substances like hydroxide carbonates etc are dissolved in the sufficient quantity of the acid so that effervescence ceases and free acid is present. जब एल्कलाइन सबस्टेंस को आप देखते हैं जैसे हाइड्रोक्साइड कार्बोनेट को जब डिजोल्व करेंगे आप एसिड्स में तो वो क्या एफरेसेंट यानी कि बुदबुदाहट या छनछनाहट जैसी आवाज नहीं होती है, उस प्रकार की आपको उसमें बुलबुले दिखेंगे, फ्री एसिड प्रेजेंट, जिसमें क्या होगा, फ्री एसिड प्रेजेंट होगा। Next, for insoluble substance like the kaolin और water extract is prepared, filtered and then filtered is use. जब कोई इंसोल्यूबल मटेरियल जैसे क्योलिन है, क्योलिन को हम क्या करेंगे, वाटर के साथ उसको फिल्टर करेंगे, दोनों को जब फिल्टर करेंगे तो जो भी हमारा फिल्टरेट मिलेगा उसको हम क्या करेंगे, यूज कर लेंगे अपने एक्सपेरिमेंट में। नेक्स्ट अगर हम बात करें, salt of organic acid like sodium benzoate, sodium salicylate etc liberated free water insoluble organic acid during acidification which is filtered off and the filtrate is used for the test. ठीक है, कोई भी साल्ट होगा ऑर्गेनिक एसिड या सोडियम बेंजोएट, सोडियम सैलिसिलेट।
Free water insoluble organic acid देगा ड्यूरिंग द एसिडिफिकेशन. जब हम एसिडिफिकेशन कराएंगे, यानी कि सोडियम बेंजोएट, सोडियम सैलिसिलेट का जब एसिडिफिकेशन कराते हैं तो वाटर इंसोल्यूबल मटेरियल देगा, और उसके बाद क्या करेंगे, उसको फिल्टर कर लेंगे, और जो भी हमारा फिल्ट्रेट मिलेगा, नीचे जो भी फिल्ट्रेट मिलेगा उसका हम यूज कर लेंगे किसमें, अपने एनालिसिस में कर लेंगे। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Coloured substance like the crystal violet, malachite green, dithizone etc are the carbonized in the SO produced in the extract in the water. यानी कि coloured substance like crystal violet और मेलेचाइट ग्रीन, यानी कि चटकार ग्रीन और डिजीजोन, डिथिजाइजोन यानी कि ये लेड प्रिपरेशन में यूज करने वाले केमिकल्स हैं, इनका भी यूज कार्बो, जब इसको कार्बोनाइज कर देते हैं तो वे भी एक्सट्रैक्ट वाटर के एक्सट्रैक्ट में मिला दिए जाते हैं और इसका भी यूज किया जाता है हमारे ओरिजिनल सबस्टेंस के साथ। Next, reducing substance like the nitrite, hypophosphite etc are oxidized with the oxidizing agent and the solution is prepared and used. यानी कि जो भी रिड्यूसिंग सबस्टेंस ये है नाइट्राइट, हाइपोफॉस्फाइट ईटीसी, उसको क्या किया जाता है, ऑक्सीडाइज कर दिया जाता है बाई ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के थ्रू। अब ये क्या होगा, जो सोल्यूशन बनेगा उसका यूज करेंगे हम क्या, सब यानी कि क्लियर सबस्टेंस की तरह यूज करेंगे, यानी प्योर सबस्टेंस की तरह यूज करेंगे। Substance like the potassium permanganate are reduced by boiling with alcohol and filter is use. Potassium permanganate को रिड्यूस कर दीजिए बॉयल करके विथ एल्कोहल एंड फिल्ट्रेट, और एल्कोहल के साथ, और उसके बाद उसका क्या है, फिल्ट्रेट को प्राप्त कर लीजिए और उसी फिल्ट्रेट का हम यूज कर सकते हैं किसमें, तो मेन जो हमारा एक्सपेरिमेंट होता है उसमें हम यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट आगे हम बढ़ेंगे limit test of chloride. Limit test of chloride basically होता क्या है, इसके बारे में हम जानते हैं। अगर हम देखें एपरेटस के बारे में, तो एपरेटस में लगने वाला है Nessler cylinder, pipettes, stirring rod और बीकर और स्टैंड, ये सारी चीजें लगने वाली है किसमें, हमारे लिमिट, यानी कि लिमिट टेस्ट, कोई भी लिमिट टेस्ट करते हैं तो ये कॉमन एपरेटस है, Nessler cylinder, pipette, stirring rod and beaker stand, ये सारी चीजें लगने वाली हैं। ठीक है, तो यहाँ पे अब तक हमने जितने भी पॉइंट डिस्कस किए और जितने भी टॉपिक डिस्कस किए, हमने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस कर लिए हैं। इसके अलावा जो भी इसके कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज है और एक्स्ट्रा डिटेल है वो हमारी वेबसाइट, वेबसाइट Noteskarts डॉट कॉम पे उसका जो PDF है आप उसको डायरेक्ट डाउनलोड कर लीजिएगा और वहाँ से उसको पढ़िएगा, आप लोगों को पूरी तरह से अच्छी तरह से उसको समझ में आ जाएगा। कुछ पॉइंट हमने कवर कर लिया है इसमें, कुछ पॉइंट उसमें छूटा हुआ है तो आप उसको पढ़ेंगे तो इजीली आपको समझ में आ जाएगा। अगर उस पर भी आपको और कोई दिक्कत होती है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में डायरेक्ट कमेंट करके आप उसको पूछ सकते हैं। ठीक है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आगे हम बढ़ेंगे लिमिट टेस्ट का। चलिए तो प्रिंसिपल को समझते हैं। The limit test of chloride is based upon the chemical reaction between the soluble chloride ion with a silver nitrate reagent in a nitric acid media. यानी कि इसका सबसे पहले क्या समझेंगे, जो क्लोराइड आयन होता है उसकी रिएक्शन होती है सिल्वर नाइट्रेट के साथ, यानी कि जो क्लोराइड आयन होगा उसका हो गई सिल्वर नाइट्रेट के साथ। अब जो इनसोल्यूबल सिल्वर क्लोराइड बनेगा, अब उससे क्या बनेगा, सिल्वर क्लोराइड बनेगा, और उसके बाद जो सिल्वर क्लोराइड बनेगा वो जो अमाउंट होगा उसको क्या होगा, उसको हम टेस्ट करेंगे किसके साथ, हम अपने स्टैंडर्ड जो स्टैंडर्ड सोल्यूशन होगा उसके साथ हम उसका क्या करेंगे, टेस्ट करेंगे। अब उसमें टर्बिडिटी देखेंगे, the turbidity is compared with the standard turbidity produced by the addition of the silver nitrate to the known amount of the chloride sodium chloride solution. If the test solution show less turbidity than the standard, the sample passes the test. यानी कि जो भी टर्बिडिटी है अगर वो स्टैंडर्ड से कम आई तो उसे हम क्या करेंगे, वो इस प्रकार से वो क्या हो जाएगा, लिमिट टेस्ट पास हो जाएगा। और इसकी रिएक्शन हो गई, ये क्लोरीन आयन हो गया, उसके बाद ये हो गया सिल्वर नाइट्रेट, उससे हमने इसमें क्या एच एन ओ थ्री यानी कि नाइट्रिक एसिड की प्रेजेंट में जब रिएक्शन कराएंगे तो ए जी सी एल यानी ये प्रेसिपिटेट मिल जाएगा आपको और एन ओ थ्री नेगेटिव मिल जाएगा, ठीक है। अब इसका जो है प्रोसीजर है, प्रोसीजर डिस्कस करना थोड़ा सा इसमें बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाएगा, पीपीटी में लेंदी हो जाएगा, लेकिन हमने Notes में इसको प्रोवाइड करा दिया है, आप डायरेक्ट वहाँ से नोट से कॉपी कर सकते हैं। चलिए फिर भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। जब टेस्ट आप क्या करेंगे, दो चीज़ परफॉर्म करेंगे, एक तो टेस्ट वाला परफॉर्म करेंगे और इसकी स्टैंडर्ड देंगे। तो जब आप टेस्ट करेंगे तो उसमें क्या करेंगे, नेशनल सिलेंडर लेंगे, उसमें नेशनल सिलेंडर में आप वाटर को डिजोल्व कर, वाटर, वाटर मिला लेंगे और जो आपका टेस्ट सैंपल होगा उसको मिला लेंगे। उसके बाद उसमें क्या करेंगे, एक M L, one M L का डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड यूज करेंगे और उसको फिफ्टी एम एल तक कवर कर लेंगे। और फाइनली क्या करेंगे आप, सिल्वर नाइट्रेट वन एम एल मिला देंगे। अब उसको स्टीयर कर देंगे बाई स्टीयरिंग रॉड से और उसके बाद उसको पाँच मिनट तक रख देंगे। अभी स्टैंडर्ड सोल्यूशन में क्या होगा, स्टैंडर्ड में आप क्या करेंगे, वन एम एल तक स्टैंडर्ड सैंपल लेंगे, उसके बाद उसमें ऐड कर देंगे ten M L of the nitric acid और उसको फिफ्टी एम एल तक मेकअप करके और finally silver nitrate one M L add कर देंगे। अब दोनों का जो भी रिजल्ट आएगा उसको क्या करेंगे आप, कंपेयर करेंगे। जब आप कंपेयर करेंगे तो उसमें देखेंगे टर्बिडिटी, अगर आपके टेस्ट सैंपल की टर्बिडिटी स्टैंडर्ड सैंपल की टर्बिडिटी से कम आ रही है, यानी कि आपका टेस्ट सैंपल पास हो चुका है, यानी कि आप उसका यूज कर सकते हैं। अदरवाइज अगर टर्बिडिटी ज़्यादा आ रही है तो यानी कि उसमें इम्प्योरिटीज बहुत ज़्यादा मिली हुई है और ये आपका टेस्ट पास नहीं होगा, ठीक है। ये होता है limit test of the chloride, ठीक है। ऐसे तो एक्सपेरिमेंटली अगर इसको करके बताना होता तो बहुत अच्छा लगता है, इसको बताने में बहुत ही अच्छा लगता, लेकिन फिर भी हमने इसको इजी लैंग्वेज में आपके Notes में, जो आपका Notes होगा, ये Pharmaceutical Chemistry का Notes है, उसमें जो है हमने इजीली इसको चार्ट वाइज में कवर कर रखा है। आप वहां से डायरेक्ट जाके देख लीजिएगा, आपको इजीली समझ में आ जाएगा। अगर आप लोगों को नहीं समझ में आता है तो इसको एक बार जब आपका प्रैक्टिकल सेक्शन, प्रैक्टिकल सेशन का जब आप लोगों को Notes बनाया जाएगा या Notes आपको प्रोवाइड कराया जाएगा तो उसमें आप लोगों को इजीली इसको समझा दिया जाएगा। नेक्स्ट आगे हम बढ़ते हैं limit test of the sulphate. इसका प्रिंसिपल क्या है, वही जो इसका एपरेटस है सेम पिछले वाले का ही होगा। इसका प्रिंसिपल क्या होगा, in the limit test of the sulphate the solution of the substances under test is mixed with the barium chloride reagent in the presence of dilute hydrochloric acid then turbidity produce. इसमें बेसिकली क्या होता है, इसमें बेसिकली समझिएगा केमिकल रिएक्शन क्या होती है, एस ओ फोर यानी कि ये हो गया सल्फेट, ये हो गया सल्फेट, उसको हम बेरियम क्लोराइड के साथ रिएक्शन कराएंगे डाइल्यूट H two S O four की प्रेजेंट में, तब क्या बनेगा B A S O four और टू सी एल नेगेटिव। आप लोग जब रिएक्शन कराएंगे ये, यानी कि ये सल्फेट आयन हो गया और B A C L two ये बेरियम क्लोराइड हो गया, जब दोनों को एक साथ ऐड करेंगे तो dilute H two S O four हो जाएगा और B S O four two C L negative हो जाएगा। तो ये रिएक्शंस है, ये आप लोगों को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसको याद करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। अब इसके प्रोसीजर के अगर हम बारे में बात करें, प्रोसीजर इसका कैसे क्या होगा, तो इसमें भी दो दो करेंगे, एक टेस्ट करेंगे और एक स्टैंडर्ड करेंगे। तो टेस्ट में आप क्या करेंगे, टेस्ट सैंपल में टेस्ट सैंपल को आप वाटर के साथ डिजोल्व करेंगे नेशनल सिलेंडर में, और उसके बाद उसमें क्या करेंगे, टू एम एल तक, टू एम एल तक ये H two S O four डालिए या कोई एच सी एल यानी कि डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड डालिए, दोनों चीज़ सेम ही है क्योंकि उसमें एसिडिक मीडियम चाहिए। बेसिकली क्या चाहिए, एसिडिक मीडियम चाहिए। तो टू एम एल तक या तो डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड डाल दीजिए, चाहे dilute H two S O four डाल दीजिए। उसके बाद आप क्या कीजिए, फोर्टी फाइव एम एल तक उसको क्या कीजिए, नेशनल सिलेंडर को भर दीजिए। उसके बाद फाइनली उसमें ऐड कर दीजिए five M L of the barium chloride. Barium chloride को जब आप फाइव एम एल ऐड करेंगे और स्टीयर करेंगे, उसको एक उसको फाइव मिनट्स के लिए एक साइड में रख दीजिए। नेक्स्ट स्टैंडर्ड जो सोल्यूशन आपको बनाना है उसमें क्या कीजिए, वन एम एल का स्टैंडर्ड सैंपल ले लीजिए, उसमें टू एम एल का डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड या डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड को ऐड कर दीजिए और उसको भी फोर्टी फाइव एम एल तक उसको मेकअप कर दीजिए। और उसके बाद उसमें भी फाइव एम एल बेरियम क्लोराइड डाल देंगे और उसको अलग फाइव मिनट तक रख देंगे। उसके बाद उसको दोनों को क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे। जब आप कंपेयर करते हैं तो उसमें ऑपलेसेंस को कंपेयर करते हैं, यानी कि उसमें चेंज की प्रॉपर्टीज को आप कंपेयर करते हैं कि उसमें चेंज का, जो कलर का चेंज है, यानी कि जो कलर में चेंज कैसे आया, यानी किस प्रकार का चेंज आया कलर में, या उसमें टर्बिडिटी को भी देखा जाता है, कभी-कभी क्लाउडनेस आ जाता है, धुंधलापन आ जाता है, टर्बिडिटी को भी देखा जाता है। ये सारी चीज़ें स्टडी करेंगे। या टर्बिडिटी कीजिए या ऑपलेसेंस कीजिए, अगर वो स्टैंडर्ड सबस्टेंस से कम आती है तो आपका टेस्ट पास हो जाता है, लेकिन अदरवाइज अगर नहीं आती है तो वो आपका टेस्ट पास नहीं होता है। तो ये हो गया limit test of the sulphate, ये सल्फेट के लिए हो गया। Next limit test for iron. This test is based upon the reaction of iron in an ammonia solution with thioglycolic acid which form the pink to deep reddish purple color complex of the iron thioglycolate. जब ये रिएक्शन परफॉर्म होगी, यानी कि अमोनिया, iron और अमोनिया सोल्यूशन के साथ जब रिएक्शन परफॉर्म होगी थायोग्लाइकोलिक एसिड, तो ये डीप पिंक और डीप रेडिश पर्पल कलर का कॉम्प्लेक्स मिलेगा आपको iron थायोग्लाइकोलेट। नेक्स्ट अगर बात करें, iron present in the ferrous form of the quite stable to the long period in the absence of the air. Color are destroyed by oxidizing agent of the strong alkali. This original state of the iron is unimportant as the thioglycolic acid reduced to the Fe2 positive to Fe3 positive. यानी कि इसमें क्या होता है, स्टेबल होता है। Fe through, Fe2 positive में स्टेबल ज़्यादा नहीं होता है, Fe3 positive में बहुत ज़्यादा ये स्टेबल होता है। ठीक है, तो Fe3 positive ये बना लेगा। Next then compare to the test solution तो standard solution यानी कि the colour of the test solution is less darker than the standard of the sample is called, यानी कि आप समझते हैं, इसको समझिए, ये इसकी रिएक्शंस हो गई। आप रिएक्शन थोड़ा माइंड में रखिएगा, इसकी रिएक्शन कैसे है। अब इसका प्रोसीजर आप लोगों को एक बार मैं समझा देता हूँ, इसका प्रोसीजर कैसे होता है। इसके प्रोसीजर में बेसिकली दो एक्सपेरिमेंट करेंगे आप, एक टेस्ट करेंगे और एक क्या करेंगे, स्टैंडर्ड करेंगे। टेस्ट में क्या करेंगे आप कि टेस्ट सैंपल लेंगे, इसको डिजोल्व कर देंगे वाटर में 40 एम एल तक। 40 एम एल तक डिजोल्व करने के बाद उसमें 2 एम एल तक आप सिट्रिक एसिड डालेंगे, जिसमें iron नहीं होना चाहिए। iron फ्री सिट्रिक एसिड आप जब 2 एम एल तक उसमें ऐड करेंगे और 0.1 एम एल तक थायोग्लाइकोलिक एसिड सोल्यूशन आप जब ऐड करेंगे तो ऐड करके उसको मिक्स करेंगे। उसको मिक्स करने के बाद उसमें फ्री यानी कि iron फ्री अमोनिया डालेंगे, ठीक है, और 50 एम एल तक उसको मेकअप करके उसको कुछ समय के लिए आप साइड में रख देंगे। फिर उसके बाद स्टैंडर्ड सोल्यूशन लेंगे। स्टैंडर्ड सोल्यूशन में 2 एम एल तक स्टैंडर्ड iron सोल्यूशन को जब 40 एम एल तक मेकअप करके आप बना लेते हैं तो उसके बाद 2 एम एल का iron फ्री सिट्रिक एसिड और 0.1 एम एल का थायोग्लाइकोलिक एसिड मिक्स कीजिए और उसके बाद उसको अल्कलाइन बनाकर उसको 50 एम एल तक मेकअप कीजिए। अब दोनों को कंपेयर कीजिए। जब आप दोनों को कंपेयर करेंगे तो आप देखेंगे कि जो इंटेंसिटी है पर्पल कलर की आ रही है, deep and pink and purple colour की इंटेंसिटी आएगी। अगर जो इंटेंसिटी आई है अगर वो स्टैंडर्ड से कम आता है, स्टैंडर्ड सोल्यूशन से अगर उसकी जो इंटेंसिटी है कम आता है, यानी कि आपका टेस्ट पास है, लेकिन अगर उससे ज़्यादा आ रहा है तो आपका टेस्ट क्या हो चुका है, फेल हो चुका है। ये चीज़ें आप ध्यान रखिएगा। Next limit test for the heavy metal, इसका कंप्लीट Notes आप लोगों को वेबसाइट में मिल जाएगा, आप वहाँ से डायरेक्ट देख सकते हैं, ठीक है। अगर आप को आप लोग चाहें तो डायरेक्ट नोट से भी इस लेक्चर्स को सुनेंगे तो आप लोगों को बहुत चीज़ें समझ में आ जाएगी, ठीक है। हाँ, बस आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि आप लोग अपने आप कोशिश जरूर कीजिएगा, ठीक है भाई। मैंने, मेरा काम था आप लोगों को बताना, हमने Notes को बना दिया। Notes यानी कि लगभग थर्टी परसेंट आपका सिलेबस कवर हो गया, वीडियो लेक्चर्स हो गए, यानी कि ये भी मान लीजिए थर्टी परसेंट यानी सिक्सटी परसेंट आपका हमने सिलेबस तो कवर कर लिया, लेकिन जो फोर्टी परसेंट बचा है वो आपको कवर करना होगा, क्योंकि आपका एफर्ट ही आपको आगे लेकर जाएगा, ठीक है। तो आपको वो कवर करना पड़ेगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं limit test for heavy metal. इसका प्रिंसिपल क्या है, the limit test for heavy metal is based upon the reaction of the metal ion with hydrogen sulphide under the prescribed condition of the test resulting in the formation of the metal sulphides. तो बेसिकली चलिए इसके रिएक्शन पे हम देखते हैं। P B N O three two P B plus H two S P B S और two N H N H N O three nitric acid और ये पी बी एस यानी कि लेड सल्फाइड, यानी कि जब ये रिएक्शंस होगी तो ये लेड सल्फाइड बनेगा और ये एच एन यानी कि नाइट्रिक एसिड बनेगा, ठीक है। ये सारी रिएक्शन है P B C L two और जो यानी कि लेड क्लोराइड होगा उसको एन ए टू एस की प्रेजेंस में जब रिएक्शन कराएंगे तो ये सारी चीज़ें होगी। तो ये आप लोगों को याद रखने वाली चीज़ें हैं।
ये आप लोगों को याद है, हालांकि ये कभी चेंज नहीं होगी, ये चेंज नहीं होगी, इसीलिए आपको याद रखने वाली चीज़ है। इसको चेंज तो किया नहीं जा सकता है, इसलिए आप लोगों को ये याद करने वाली चीज़ है, आपको पर, प्रॉपर रिवीजन की जरूरत पड़ेगी। तो इसके बारे में आइए हैवी मेटल्स का भी कुछ प्रोसीजर देख लेते हैं। हैवी मेटल में कैसे प्रोसीजर होता है तो इसको भी समझ लेते हैं। एक इसका समझते हैं, इसके दो एग्जाम्पल हैं, लेकिन आपको मैं एक मेथड बता देता हूँ। एक मेथड आप डायरेक्ट देख लीजिएगा, अगर आपको समझ में नहीं आया तो आप डायरेक्ट बता दीजिएगा, आपको फिर से रिवाइज करा दिया जाएगा, क्योंकि एक बार ये आपके एक्सपेरिमेंट में आना है तो एक्सपेरिमेंट में आपको एक बार फिर से इसको समझा दिया जाएगा। सबसे पहले टेस्ट सैंपल लीजिए। टेस्ट सैंपल में क्या कीजिए, 25 एम एल तक आपका जो टेस्ट सैंपल है उसको ऐड कर दीजिए। उसके बाद पीएच को मेंटेन कीजिए 3 to 4 by adding the dilute acetic acid या डाइल्यूट अमोनिया साल्ट को उसमें ऐड करके उसके पीएच को मेंटेन कीजिए 3 टू 4। अब उसके बाद क्या कीजिए, उसको अच्छे से मिला के उसको 35 एम एल तक मेंटेन कीजिए और फाइनली आप 10 एम एल तक फ्रेशली प्रिपेयर्ड हाइड्रोजन सल्फाइड और उसको फाइनली 10 एम एल तक आप हाइड्रोजन सल्फाइड मिला के उसको 5 मिनट्स के लिए अलग साइड में रख दीजिए, साइड में रख दीजिए, उसको 50 एम एल पूरा कंप्लीट करके साइड में रख दीजिए। नेक्स्ट अगर हम देखा जाए उसमें स्टैंडर्ड में तो 2 एम एल का स्टैंडर्ड लेड सोल्यूशन लीजिए, उसमें 25 एम एल वाटर मिला के उसको, उसके बाद उसका भी पीएच एडजस्ट कीजिए 3 टू 4 और उसके भी उसको मिक्स वेल करके उसको 35 एम एल तक कंप्लीट करके उसमें फाइनली 10 एम एल तक फ्रेशली प्रिपेयर्ड सल्फाइड सोल्यूशन को मिक्स कर दीजिए। मिक्स करने के बाद आप उसे क्या कीजिए, अच्छे से मिक्स करके 50 एम एल तक मेकअप करके 5 मिनट्स तक ले रख दीजिए। रखने के बाद आप देखेंगे कि quality of the black PPT, उसमें क्या बनेगा, ब्लैक पीपीटी बनेगा। अगर ब्लैक पीपीटी जो बन रही है उसकी अगर इंटेंसिटी जो है कम होती है तो वो आपका टेस्ट पास हो, पास हो चुका है, लेकिन अगर इंटेंसिटी ज़्यादा निकलती है तो आपका टेस्ट पास नहीं हो चुका है, यानी कि उसमें इम्प्योरिटी बहुत ज़्यादा ही प्रेजेंट रहती है। तो ये हो गया limit test for heavy metal. Next अगर बात करें limit test for arsenic, arsenic की अगर बात करें तो the pharmacopoeial method is based on the Gaedcke's test. In this test arsenic gas released with when the passed over a mercury chloride test paper produce a yellow stain. The intensity of the stain is proportional to the amount of arsenic present. ठीक है, इसकी भी ये रिएक्शंस हैं, आप लोग रिएक्शंस को देखिए, Z N two C L two, Z N C L two और ये टू एच होता है। तो ये इसकी ये लास्ट में येलो कॉम्प्लेक्स बनता है और इसी चीज़ को हमें क्या करना होता है, इसी चीज़ को हमें कंपेयर करना होता है। ठीक है, तो कैसे कंपेयर करेंगे, इसका भी एक प्रोसीजर है, इसके भी प्रोसीजर को हम थोड़ा समझ लेते हैं, प्रोसीजर इसका कैसे होगा। तो इसमें भी टेस्ट सैंपल और स्टैंडर्ड सोल्यूशन लेंगे। इसमें बस ये ध्यान रखना होगा कि इसमें एक एक्स्ट्रा एपरेटस आता है और उसे हम क्या बोलते हैं, arsenic limit test apparatus portal बोलते हैं। वो अलग से एपरेटस बनाया जाता है, वो स्पेशली आर्सेनिक का लिमिट टेस्ट करने के लिए ही बनाया जाता है। ठीक है, अब उसमें समझते हैं क्या होता है, और जब आप उसको देखेंगे एक्सपेरिमेंटल, जब एक्सपेरिमेंटल हॉल में जब आप जाएंगे तो उसको देखेंगे तो आपको आइडिया लग जाएगा सारी चीज़ें इसके अलावा हम जब एक्सपेरिमेंट आएगा तो उसके बारे में हम कंप्लीट डिस्कशन कर लेंगे उस एपरेटस के बारे में, और जब हम एपरेटस की पूरी डिस्कशन करेंगे तो उसमें भी आपका ये एपरेटस आ जाएगा, उसमें भी कंप्लीट डिस्कशन कर लेंगे। तो चलिए बस इसका प्रोसीजर एक बार समझ लेते हैं। प्रोसीजर क्या होता है, तो इसमें बेसिकली जो टेस्ट सोल्यूशन होता है आपको उसमें क्या करना होता है, डिजोल्व करना होता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ, और उसको हम अपरेटस में रख देते हैं। और उसी प्रकार से उसके बाद 1 gram of the potassium iodide और 5 M L of the stannous chloride और 10 ग्राम ऑफ द जिंक उसमें ऐड करके उसको अच्छी तरह से मिला लेते हैं। मिलाने के बाद उसको 40 मिनट्स के लिए अलग रख देते हैं। नेक्स्ट जो आपका स्टैंडर्ड होता है, स्टैंडर्ड में बेसिकली क्या करते हैं, तो स्टैंडर्ड में स्टैंडर्ड में बेसिकली करना होता है, डाइल्यूट करना होता है आपको। आर्सेनिक सोल्यूशन लीजिए, उसको क्या कीजिए कि आप अपने एपरेटस में रख दीजिए। एपरेटस में रखने के बाद उसमें 1 gram potassium iodide, 5 M L of the stannous chloride and 10 gram of ten M L, ten gram of zinc को ऐड करके उसके बाद उसको सोल्यूशन को मिला के उसको 40 मिनट्स के लिए अलग रख दीजिए। अब उसको बाद कंपेयर कीजिए, कंपेयर कीजिए दोनों का स्टेन, यानी कि उसमें भी कलर को आप देखिए, अगर कलर उसका जो है स्टैंडर्ड कलर से कम आता है तो यानी आपका ये टेस्ट पास हो चुका है, अदरवाइज ये आपका टेस्ट क्या हो चुका है, फेल हो चुका है, फेल हो चुका है। तो ये होता है लिमिट टेस्ट फॉर आर्सेनिक। तो ये आज हमने बहुत सारी चीज़ें इसमें बहुत सारी चीज़ें हमने क्या पढ़ ली, लिमिट टेस्ट पढ़ लिया, एरर्स पढ़ लिया, इम्प्योरिटीज पढ़ ली, इसके अलावा हमने फार्माको, Pharmaceutical Chemistry के बारे में पढ़ लिया। तो आज का लेक्चर बहुत ही इंपॉर्टेंट रहा है, आप सभी आई होप आप सभी लोगों को बहुत अच्छी तरह से इसको समझ में आ गया होगा। बहुत ही इसका ड्यूरेशन जो है बहुत ज़्यादा है, तो अगर आप लोगों को कुछ चीज़ें समझ में नहीं आ रही होंगी, अगर कुछ चीज़ों आपको छूट भी रहा होगा तो आप ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आप लोगों का सपोर्ट ही हमें आगे लेकर जाएगा और हम आपको अच्छी प्रकार से अच्छी से अच्छी चीज़ें बता पाएंगे। ठीक है, अगर आप लोग सपोर्ट नहीं प्रोवाइड करा पाएंगे तो हम लोग अच्छे से इसको नहीं एक्सप्लेन कर पाएंगे। ठीक है, हमने आज कोशिश की है कि पूरा हर एक पॉइंट और हर एक वर्ड को आप लोगों को बताने की कोशिश की है। अगर कोई आपको वर्ड नहीं आ रहा है तो आप डायरेक्ट डिक्शनरीज की सहायता ले सकते हैं, अगर उसमें भी आपको समझ नहीं आ रहा है तो आप हमें डायरेक्ट मैसेज करके पूछ सकते हैं। ठीक है, तो ये हो गया कंप्लीट स्टडी के बारे में। आप हमसे जुड़े रहने के लिए और हमें मैसेज करने के लिए, अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड कोई भी, अ, कोई भी दिक्कत है उसे पूछने के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को और व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा अदर, अदर वीडियो लेक्चर्स का नोटिफिकेशन पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल Noteskarts को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि जो इसका नोटिफिकेशन है आपको उसका तुरंत मिल जाया करेगा। ठीक है, आगे हम देखते हैं, आगे अभी फार्मास्यूटिक्स बाकी है, यानी कि डिप्लोमा इन फ़र्स्ट ईयर में फार्मास्यूटिक्स का सिलेबस बाकी है, तो उसको कवर करेंगे। उसके बाद diploma in pharmacy second year का कुछ सब्जेक्ट स्टार्ट किए जाएंगे। तो धीरे-धीरे सारी चीज़ें हम ऐड करते जाएंगे, क्योंकि नए एजुकेशन रेवोल्यूशन में जो है कि अब अगर इसमें स्टडी करना है तो चैप्टर वाइज स्टडी करना बहुत ईजी है। अगर उसी चैप्टर को हम कई पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं तो कई लोग समझ नहीं पाएंगे कौन सा लेक्चर कहाँ पे है, इसीलिए हम इसको चैप्टर वाइज डिस्कशन कर रहे हैं। और चैप्टर वाइज आप अगर सिलेबस को अच्छी प्रकार से देखेंगे तो कई कई चैप्टर जो हैं एटीन एटीन आवर्स के हैं, फिफ्टीन आवर्स के हैं।
ट्वेल्व आवर्स के हैं, तो इसमें बहुत ज़्यादा ही दिक्कत हो रही है, ठीक है। तो कोई नहीं, दिक्कतें तो आती रहती हैं, दिक्कतों का सामना करना हमें क्या होगा, सीखना पड़ेगा। तो चलिए फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। आप इससे रिलेटेड Notes को प्राप्त करने के लिए आप हमारी Website W W dot Noteskarts dot com पे जाइए, वहाँ पे आपको कंप्लीट Notes इसका मिल जाएगा, ठीक है। Notes की कोई जरूरत नहीं है, आपको वहाँ से Notes मिल जाएगा। आप उसको क्या कीजिएगा, पीडीएफ को डाउनलोड करके अपना सेल्फ Notes बनाने की कोशिश कीजिए। फ्रेंड्स सेल्फ Notes बनाएंगे तो उसमें का कुछ पॉइंट ले लीजिए और कहीं से और पॉइंट, अगर आपके पास कोई बुक है, अच्छी बुक है, तो उससे आप कोई पॉइंट को उठा सकते हैं और उसको डायरेक्ट उसमें जोड़ के आप अपनी, अपने लैंग्वेज में उसको बना सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ कीजिए। आज के लिए इतना ही। Thank you to all of you friends.